हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 के ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक को स्टडी करने वाले हैं। MHI-06 के अंदर में जितने भी लेसन है, हर लेसन के अंदर में जो भी टॉपिक है उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ देखेंगे कि प्रीवियस ईयर एग्जाम के अंदर में कौन सा टॉपिक आ रखा था, दिसंबर में होने वाले एग्जाम में कौन से टॉपिक के आने के चांसेस हैं, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसका एक बेनिफिट ये रहेगा आपके लिए कि आपके पास दो तरह का लिस्ट बनता चला जाएगा। एक लिस्ट जिसके अंदर में आपके पास होगा मोस्ट रिपीटेड टॉपिक, जो टॉपिक सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है। दूसरा लिस्ट जिसके अंदर में आपके पास होगा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो टॉपिक सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसका बेनिफिट ये भी रहेगा आपके लिए कि जब आप एग्जाम की तैयारी करोगे तो आपका अंदाजा लगा पाओगे कि ये वाला टॉपिक एग्जाम में आने के ज़्यादा चांसेस हैं और उसको आप अच्छे से स्टडी कर पाओगे और अच्छे नंबर ला पाओगे। इस वीडियो के अंदर हम ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए हमें स्टडी करने के लिए, जो भी दिन बचे हुए हैं उसमें हम कैसे स्टडी कर सकते हैं, कहाँ से स्टडी कर सकते हैं, किस बुक से स्टडी कर सकते हैं, हमें कौन सी वीडियो देखनी चाहिए लास्ट टाइम पीरियड पे, और MA History का नोट्स चाहिए तो कहाँ से मिल सकता है। इन सभी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ बात करेंगे कि आंसर राइटिंग हमें करना कैसे है, ठीक है, और जब हम क्वेश्चन को देखते हैं तो किस तरह से हम अपने आंसर को प्रेजेंट करेंगे, एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है, तो उसके बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले हम अपने बुक के बारे में बात करें तो ये MA History सेकंड ईयर का MHI-06 book है आपका, जिसके अंदर हम बात करते हैं भारत में विभिन्न युगों के दौरान सामाजिक संरचनाओं के विकास के बारे में। देखो, आज जो हमारा सामाजिक संरचना है, क्या आरंभ में इस प्रकार का था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। समय के साथ एक लंबे समय में अंतराल के बाद में इसके अंदर में परिवर्तन हुआ, धीरे धीरे परिवर्तित होता चला गया, विकसित होता चला गया, जिसके बाद आज हमारा सामाजिक संरचना इस प्रकार का देखने के लिए मिलता है। सामाजिक संरचनाओं के अंदर में लोगों का जीवन व्यापन करने का तरीका किस प्रकार का है, किस तरह के घर मकान में रहते हैं, किस तरह का उनका जीवन जो दिनचर्या है वो किस प्रकार का है, इन सभी को हम बात करते हैं। अगर आप आरंभिक मानव की तुलना करो तो आरंभ में जो मानव था वो शिकार और संग्रहण पर निर्भर था। समय के साथ में परिवर्तन हुआ, धीरे धीरे वो पशुपालन की ओर अग्रसर हुआ, पशुपालन के बाद में वो कृषि की ओर अग्रसर हुआ, फिर उन्होंने धीरे धीरे समाज का निर्माण किया, एक समुदाय का निर्माण किया, और वही समय के साथ में परिवर्तित होते हुए आज का जो आधुनिक समाज है वो हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो इसको हम डिटेल में समझेंगे कि किस तरीके से समाज के अंदर में परिवर्तन हुआ, विकास हुआ, इसको हम जानेंगे इस बुक के अंदर में। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला लेसन रहेगा यहाँ पे प्राचीन समाज के पुनर्निर्माण और स्रोतों के विशेष संदर्भ के बारे में। देखिए, जब हम हिस्ट्री के अंदर में बात करते हैं ना, तो एक स्रोत का जो टॉपिक है ना कि भैया आपका रेफरेंस क्या है, कहाँ से आप बता रहे हो ये चीज ऐसा है। अगर हम कहते हैं हड़प्पा सभ्यता के अंदर में लोग रहते थे, हड़प्पा सभ्यता सबसे प्राचीन सभ्यता है, हम ये बोलते हैं। या फिर जो सम्राट अशोक थे उनकी जो साम्राज्य था भारत का सबसे बड़ा, मतलब सबसे गौरवशाली साम्राज्य कहा जाता है। तो हम किस आधार पे कह रहे हैं? अब सम्राट अशोक के टाइम पे तो मेरा जन्म हुआ नहीं, हड़प्पा वाले टाइम पे तो मैं था नहीं, या मेरे पिताजी थे नहीं जो मुझे बता दिए, मैंने उसके बेसिस पे आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे स्रोत क्या है, रेफरेंस क्या है, आप किस आधार पर ये चीजें बोल रहे हो ना, तो हिस्ट्री के अंदर में स्रोत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और जितने भी MA History के स्टूडेंट है या हिस्ट्री के स्टूडेंट है, वो हमेशा अपने माइंड में चीज को डालें कि कोई भी टॉपिक जब पढ़ रहे हैं ना, तो अपने मन में एक क्वेश्चन होना चाहिए कि टॉपिक का स्रोत क्या है, कहां से ये चीजें बताई जा रही हैं। तो इसमें एक क्वेश्चन बनकर आता है कि भारतीय इतिहास के अध्ययन के विभिन्न स्रोत को लेकर, जब हम भारत के इतिहास को स्टडी करते हैं तो कौन कौन से स्रोत है, किसके आधार पर हम भारत के इतिहास को स्टडी करते हैं।
कोई ऐसा तो है नहीं कि किसी ने मूवी रिकॉर्ड करके रख रखा है, किसी न्यूज़ चैनल की डॉक्यूमेंट्री है पूरी, उसको हम देख रहे हैं। तो क्या स्रोत क्या है? तो देखो जो भी हमारे पास ना स्रोत होते हैं दो तरह के होते हैं, एक होता है पुरातात्विक स्रोत और दूसरा होता है साहित्यिक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत के अंदर में क्या आता है कि जो भी खुदाई के में सामान मिले, मृतभांड मिला, सिक्के मिले, मनके मिले, खंबे मिले, स्तंभ मिले, शिलालेख मिले, उसको हम पुरातात्विक स्रोत के अंदर में रखते हैं। दूसरा होता है हमारा साहित्यिक स्रोत, जिसके अंदर में कोई भी ग्रंथ मिला, यात्रा वृत्तांत मिला, ठीक है, किसी तरह का सर, सरकारी दस्तावेज मिला, उसको हम सारे साहित्यिक स्रोत के अंदर में रखते हैं और उसके बेसिस में हम बताते हैं कि इस तरह का हमारा इतिहास रहा। इसमें सबसे महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोतों को माना जाता है। जब हम बात करते हैं भारतीय इतिहास के अध्ययन के विभिन्न स्रोतों के बारे में, तो यहाँ पे मौर्य साम्राज्य के लिए जेकर लेकर जो भी स्रोत मिले, ठीक है, सम्राट अशोक के जो भी स्रोत मिले उस टाइम पीरियड के लिए कि किस तरीके से भारतीय अर्थव्यवस्था रही होगी, भारतीय इतिहास रहा होगा, भारत का समाज रहा होगा, उसको लेकर हम यहाँ पे बताते हैं। तो यहाँ पे अध्ययन के स्रोत के अंदर में आ जाता है बौद्ध जैन धर्म के ग्रंथों के स्रोत आ जाते हैं, सम्राट अशोक के स्रोत आ जाते हैं, साथ ही साथ वहाँ के जो पुरातात्विक स्रोत रहे मृत भांड के लिए स्मारक, इसके बेसिस पे भी यहाँ पे हम बताते हैं कि भारतीय इतिहास के अध्ययन के स्रोत क्या हैं। तो ये पहला चैप्टर के अंदर में टॉपिक आता है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको आपको थोड़ा अच्छे से स्टडी करना है, जिससे बेसिस पे आप अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आप इसको सही से एक्सप्लेन कर पाओ। बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर, चैप्टर नंबर सेकंड, जहां पे हम बात करते हैं शिकार संग्रहण और प्रारंभिक कृषि समाज पशुचारण के बारे में। अब किस तरीके से जो आरंभिक मानव था, जैसे कि अब देखो यहाँ पे आरंभिक मानव के बारे में आपने कई बार पढ़ा होगा, कई सारी बुक्स में मैंने बता रखा है कि जो आरंभिक मानव का उद्भव था आज के मानव की तुलना में इस तरह नहीं रहा होगा कि जाकर किसी कंपनी में काम कर रहा है, कोई सीए है, कोई डॉक्टर है, इस तरह से नहीं रहा होगा। आरंभिक मानव का जो जीवन व्यापन का आधार था स्टार्टिंग में, वो शिकार और संग्रहण पर निर्भर था। छोटे जानवरों का शिकार करता था, संग्रहण करता था, कंदमूल के फलों को संग्रहण करना का होता था। पर धीरे धीरे समय के साथ में परिवर्तन हुआ, औजारों में परिवर्तन हुआ, उनके जीवन व्यापन के तरीकों में परिवर्तन देखा जाने लगा और वो धीरे धीरे पशुपालन समाज की ओर अग्रसर होने लगे, कृषि समाज की ओर अग्रसर होने लगे। तो ये परिवर्तन का दौर यहाँ पे कहलाता है कि किस तरह से क्या चीजें हमें देखने के लिए मिलती हैं। तो इस लेसन के अंदर में टोटल चार टॉपिक आते हैं। पहला टॉपिक आपका रहेगा पूरा पाषाण युगीन समाज और पुरातात्विक साक्ष्य। जो पूरा पाषाण युगीन समाज है, पूरा पाषाण मतलब क्या होता है, पूरा मतलब पुराना, पाषाण मतलब पत्थर, जो पुराने पत्थरों का समाज है उसके अंदर में क्या पुरातात्विक साक्ष्य आपको देखने के लिए मिलते हैं, तो औजार देखने के लिए मिलते हैं, मृत भांड देखने के लिए मिलते हैं, अलग अलग तरह के जो साक्ष्य मिले भारत के अंदर में, किस तरह से पुरातात्विक समाज के अंदर में लोगों का जीवन यापन करने का तरीका था, किस तरीके से लोग अपना दिनचर्या जीते थे, उसके बारे में आपको स्टडी करने के लिए मिलता है। तो वो आप उस पुरातात्विक साक्ष्यों को यहाँ पे बताओगे। इसके अंदर में सेकंड टॉपिक बनकर आता है शिकार संग्रहण समाज की सामाजिक संरचनाओं के बारे में। देखो अब जो समाज है ना धीरे धीरे आगे बढ़ना शुरू हुआ, शिकार और संग्रहण पर निर्भर होना चला होता चला गया। शिकार के लिए छोटे जानवरों का शिकार किया करता था, संग्रहण के लिए कंदमूल के फल इकट्ठा किया करता था, या फिर बड़े जानवरों के द्वारा शिकार किया गया जानवर है, मरा हुआ जानवर है, उसको लाकर इकट्ठा किया करता था और उसको खाता था। पर समय के साथ इसमें परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। पहले आरंभ में कोई बड़ा गुट या समूह के साथ में जाकर शिकार नहीं किया जाता था, ऐसा माना जाता है कि अकेले व्यक्ति शिकार करता था आरंभ में छोटे जानवरों का।
पर धीरे धीरे उनका जो समुदाय था ना वो बढ़ता चला गया, जिसमें वो ग्रुप में शिकार करने लगे, ठीक है। तो किस तरह से उन्होंने एक समाज का निर्माण किया। ग्रुप का मतलब क्या होता है कि आप कुछ लोगों के साथ में जाकर शिकार कर रहे हो, तो कुछ लोगों के साथ में शिकार करने का मतलब क्या है कि आपस में बननी चाहिए, ठीक है, आपस में आप सब दूसरे को जानते हो। और जब हम दो चार लोग बैठ जाते हैं ना, अगर मैं अकेला हूं तो अकेला हूं, वहां पे कोई समाज की बात नहीं होती है। अगर मेरे साथ में दो चार दस लोग बैठ गए तब हम समाज का निर्माण करते हैं, ठीक है। जिस गली में मैं रहता हूं, अगर मैं उस गली में सिर्फ मेरा ही घर है और सिर्फ मैं ही रहता हूं अपने घर में, तो कोई समाज नहीं है। मैं जीऊं मरूं कुछ भी करूं कोई लेना देना नहीं, कहीं भी सो जाऊं कोई लेना देना नहीं है। पर जब हमारे घर के आसपास में और नए घर बन गए, ठीक है, पूरा एक बाउंडेशन बन गया, तो एक ना लिमिटेशन हो जाता है, नए रूल दायरे बन जाते हैं कि ये चीज आप कर सकते हो, ये चीज नहीं कर सकते, यहाँ पे करना सही रहेगा, यहाँ पे करना सही नहीं रहेगा। हम एक समाज का निर्माण करते हैं। तो किस तरीके से समाज का निर्माण हुआ ये आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो तीसरा यहाँ पे टॉपिक बनकर आता है, प्रारंभिक जो था वहां पे खाद्य उत्पादन किस प्रकार से हुआ। अब देखो जो आदि मानव का जो काल था ना, उस टाइम पीरियड पे सबसे पहले शिकार और संग्रहण से वो आगे बढ़े, अपने समाज का निर्माण किए, फिर खाद्य उत्पादन की ओर बढ़ते हैं, किस तरह से खेती कर सकते हैं, कृषि करने के लिए कैसे गए। अब ऐसा नहीं था कि अचानक से ना कोई व्यक्ति, जैसे दस लोग थे, दस में से दो लोगों ने डिसाइड कर लिया कि चलो तुम शिकार और संग्रहण करो, दो चार लोग जो है पशुपालन करना शुरू कर दो और जो बचे कुछ लोग हैं वो कृषि करते हैं। ऐसा नहीं रहा होगा। एक लंबे समय अंतराल के बाद इसके अंदर में परिवर्तन देखा गया होगा। एक लंबे समय अंतराल के बाद जब परिवर्तन हुआ तो किस तरीके से कृषि की ओर अग्रसर हुआ, किस फसल को बोया जा सकता है, कौन सा फसल बोने से अच्छा रहेगा, कौन सा फसल जहरीला है, कौन सा फसल खाने लायक है, कितना टाइम पीरियड लगेगा, किस मौसम में बोना बोया जाना है, एक लंबा रिसर्च की जरूरत पड़ेगी किसी के लिए भी। तो आदि मानव के द्वारा भी, जो आरंभिक मानव थे ना, उनके द्वारा भी इसके अंदर में एक लंबा समय अंतराल लगा होगा, जिसके बाद उन्होंने प्रारंभिक खाद्य उत्पादन की ओर बढ़े होंगे और उसके बाद वो कृषि की ओर अग्रसर हुए। और कृषि के लिए मेन चीज क्या थी कि आपको एक जगह रहकर स्थायी स्थल बनाकर वहां पर कृषि करना, वो इंपॉर्टेंट था। जैसे आप देखोगे कि जो खाना बदोश थे या पशुपालक खाना बदोश की हम बात करें तो एक जगह स्थिर होकर वो कार्य नहीं करते थे, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे। शिकारी संग्रहक को भी अगर आप देखोगे उनके जीवन में भी, तो ऐसा नहीं होता था कि आप एक जगह के लिए बाउंडेड हो कि आपको एक ही जगह रहना है, ठीक है, उनका कोई परमानेंट एड्रेस नहीं होता था। पर जब आप कृषि उत्पादन के लिए और जाते हो, खाद्य उत्पादन के लिए जाते हो, तो आपने जो फसल बोया है उसकी देखभाल के लिए आपको एक जगह स्थिर होकर वहां पर देखभाल करना होता है। तो उसके कारण से आपके पास एक परमानेंट एड्रेस बन जाता है, कि स्थायी निवास बन जाता है जहां पे आप रहते हो। तो किस तरीके से इसमें परिवर्तन आया ये यहाँ पे बताना होता है, ठीक है। चौथा टॉपिक इसके अंदर में आता है सेकंड चैप्टर के अंदर में, पूरा पाषाण युग की प्रमुख विशेषताएं। जो पूरा पाषाण युग था, पूरा मतलब होता है पुराना, पाषाण मतलब पत्थर, पुराने पत्थरों का जो युग है उसकी प्रमुख विशेषताएं विशेषताएं किस प्रकार की थी वो आपको यहाँ पर बताना है। देखो इसमें जितने भी टॉपिक है ना बहुत ईजी हैं, आपने इलेवेंथ में पढ़ा है, ट्वेल्थ में भी पढ़ा है टॉपिक, ठीक है, बीए के अंदर में भी आपको देखने के लिए मिला है और साथ ही साथ आपने फर्स्ट ईयर के अंदर में भी कुछ टॉपिक्स इससे रिलेटेड पढ़े हैं, तो इतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। बस टॉपिक का जो एक व्यू है ना, पॉइंट ऑफ व्यू कि किस तरीके से टॉपिक आगे बढ़ता है वो थोड़ा सा चेंज हुआ है, तो आपको एक MA History के स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे आंसर लिखना है कि किस तरीके से क्या चीजें बदल रही हैं, ठीक है, क्या परिवर्तन हुआ है। क्वेश्चन पूछने का तरीका में थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस देखने के लिए मिल जाता है, तो वो आपके लिए यहाँ पे प्लस पॉइंट रहेगा जो आप अपने आप लिख सकते हैं।
चलिए अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं हड़प्पा स्थल की और अन्य ताम्रपाषाण संस्कृतियों के बारे में। हड़प्पा स्थल है क्या और ताम्रपाषाण संस्कृतियां हैं क्या। ताम्रपाषाण मतलब तांबे का उपयोग करना, कॉपर का उपयोग करना शुरू हो चुका था लोगों के द्वारा में। और यहाँ से ना एक तरह से मान लो क्रांतिकारी युग के तौर पे हम देखते हैं। इससे पहले जो लोगों की डिपेंडेंसी थी ना, जो आरंभिक मानव की थी, उनकी डिपेंडेंसी कहीं ना कहीं पत्थरों पर ज्यादा थी, ठीक है। वो पत्थरों के औजार बना रहे थे, पत्थरों से ही कार्य कर रहे थे। पर जब ताम्रपाषाण युग की शुरुआत होती है, लोह युगीन की शुरुआत होती है, तो वहां पर धीरे धीरे जो उसके अंदर परिवर्तन देखने के लिए मिलता है, विकास का दौर बहुत तेजी से शुरू हो जाता है, ठीक है। उससे वो खेती करना, बाकी औजार बनाना ईजी हो जाता है और वो ज्यादा कारगर औजार बना पाते हैं। तो इस चैप्टर के अंदर में भी दो टॉपिक आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है, दोनों को आपको स्टडी करना है। पहला ये रहता है कि हड़प्पा की सामाजिक संरचना। हड़प्पा जो है पूरा हड़प्पा स्थल, ठीक है, जो फैलाव है आप देखोगे आज के समय में पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान तक का पूरा फैलाव आपको हड़प्पा स्थल का देखने के लिए मिल जाता है। तो हड़प्पा की सामाजिक संरचना किस प्रकार की है, लोग अपना जीवन व्यापन के लिए किस तरीके से करते थे, किस तरह से जीवन व्यापन का आधार था उनका, ठीक है, सबसे मेन चीज। साथ ही साथ लोगों का जो दिनचर्या था किस तरह से चलता था, किस तरह का आधार था, एक दूसरे से कैसे जुड़े हुए थे, किस तरह से एक समाज का निर्माण करते थे, इसके बारे में आपको यहाँ पे बताना होता है। इसके अंदर में सेकंड टॉपिक आता है, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही ईजी टॉपिक है। इसके अंदर में पूछा जाता है हमारा सेकंड टॉपिक में कि हड़प्पा का, हड़प्पा सभ्यता का अंत कैसे हुआ, पतन कैसे हुआ हड़प्पा सभ्यता का। देखो इस टॉपिक के बारे में हमने कई बार बात किया है। हड़प्पा सभ्यता का अगर पतन की बात करें या किसी भी सभ्यता के अगर हम पतन की बात करते हैं ना, तो मेनली यहाँ पे दो तीन रीजन को हम लेके चलते हैं। सबसे पहले क्योंकि कोई देखने नहीं किया कि किस तरह से पतन हुआ, एक अंदाजा लगाया जाता है कि कोई प्राकृतिक आपदा आई होगी, भूकंप आ गया, बाढ़ आ गया, जिसमें सब खत्म हो गए, ठीक है। दूसरा चीज लगाया जाता है किसी तरह की महामारी फैल गई होगी, ठीक है, जिसके कारण से लोग यहाँ से दूसरी जगह पलायन कर गए होंगे, ठीक है, प्रवास कर गए होंगे, पलायन कर गए होंगे। तीसरी चीज ये होता है कि कोई मान लो कोई विदेशी आक्रमण हो गया जिसके कारण से लोग एक जगह स्थिर ना रह सके और दूसरी जगह चले गए या मर गए, ठीक है, इन सारी चीजों को माना जाता है। और किसी भी टॉपिक से रिलेटेड आ जाता है ना कि भैया इसके आप इस सभ्यता के पतन के बारे में बताओ, तो ये मेन रीजन बता सकते हो, ठीक है, या कमजोर शासक रहा होगा या कम जो शासक की जो नीति रही होगी ऐसी जिसके कारण से लोग पलायन कर गए होंगे। तो ऐसे चार पांच मेन रीजन होते हैं जिसके बेसिस पे आप यहाँ पे बता सकते हो। तो हड़प्पा सभ्यता का अंत कैसे हुआ, पतन कैसे हुआ, क्या कारण थे, उसको यहाँ पे दिखाना है। यहाँ पे जो आपका सामाजिक संरचना वाला क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट रहता है, तो इसको आप स्टडी करके चलोगे। चैप्टर नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर फोर के अंदर में हम बात करते हैं वैदिक साहित्य और समाज के बारे में। जो समाज ऐसा जो वैदिक साहित्यों पर निर्भर है, किस तरीके से वैदिक साहित्यों का विकास हुआ, वर्ण का विकास किस प्रकार से हुआ। देखोगे हमारे सोसाइटी के अंदर में आज के समय में जाति व्यवस्था है, क्या आरंभ में भी जाति व्यवस्था थी? नहीं, आरंभ में जाति व्यवस्था में देखने के लिए नहीं मिलती है। वहां पे आपको वर्ण व्यवस्था देखने के लिए मिलता है, वर्ण का विकास किया गया जिसमें सबसे ऊपर आ जाता है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ठीक है। इस तरह से चार वर्ण व्यवस्थाओं के अंदर में बांटा गया था, जिसमें सबसे ऊपर ब्राह्मण को, सुपीरियर ब्राह्मण को माना गया था, जिसको मस्तिष्क का पार्ट दिया गया कि आप मस्तिष्क हो। जो क्षत्रिय थे उनको जो दिया गया था छाती का पार्ट दिया गया था, कंधे का दिया था गया, क्योंकि वो लड़ने का कार्य करते थे, ठीक है, राज करने का कार्य करते थे, इसके कारण से उनको दिया गया। जो वैश्य लोग थे, ठीक है, यहाँ पे वैश्य मतलब वो नहीं धंधे वाले के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे हम बात कर रहे हैं वैश्य मतलब जो व्यापारी वर्ग था उसको यहाँ पे वैश्य कहा जाता है। तो व्यापारिक वर्ग उनको थाई का काम दिया गया था, थाई जो पार्ट बॉडी पार्ट का जो थाई वाला हिस्सा था वो वैश्यों को दिया गया था, क्योंकि जितने भी अगर आप देखोगे ना पुराने जमाने के अंदर में जो व्यापारी लोग हुआ करते थे अपने गले पे जो उनका दुकान होता था जो भी होता था ना, वो गले पे बैठकर कार्य करते थे, थाई पे प्रॉपर बैठकर, ठीक, गद्दा लगाकर बैठकर कार्य करते थे, इसके कारण से उनको थाई का पार्ट दिया गया था। जो शूद्र थे, जो तीनों वर्णों की सेवा किया करते थे, उनको सबसे निचला हिस्सा पैर का पार्ट दिया गया था। तो इस तरीके से बॉडी के अंदर में डिवाइड किया गया। तो वर्ण का विकास किस प्रकार से हुआ ये पूछा जाता है। धीरे धीरे इसके अंदर में क्या होता है, एक तरह से ना परिवर्तन देखा जाता है, लोग जिस ग्रुप में रहने लगे उसके हिसाब से एक जाति व्यवस्था का निर्माण हो जाता है और समय के साथ यहाँ पे जाति व्यवस्था भी हमें देखने के लिए मिलती है। तो इस चैप्टर के अंदर में टोटल तीन टॉपिक आते हैं। पहला टॉपिक यही रहता है आपका, वर्ण का विकास किस प्रकार से हुआ। दूसरा टॉपिक यहाँ पे रहता है कि संगोत्रीय संबंध और पितृसत्तात्मक ढांचे किस प्रकार से है, ठीक है। संगोत्रीय संबंध क्या होता है कि आपस में रिश्तेदारी नातेदारी व्यवस्था किस प्रकार से आया। यहाँ पे जरूरी नहीं है कि हर बार संगोत्रीय संबंधी लिखा है, यहाँ पे कई बार क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि जो नातेदारी व्यवस्था है वो क्या है। अब देखो लो, आज के समय में क्या होता है, जैसे आपने मूवियों में भी देखा होगा कि एक लीडर है, मान के चलो आपने मिर्जापुर देखी मूवी, मैं यहाँ मिर्जापुर का एग्जांपल लेके चलता हूँ, मिर्जापुर क्योंकि अच्छी मूवी वर्ल्ड वेब सीरीज है और आई होप सो सभी स्टूडेंट्स ने देखा भी होगा। मिर्जापुर में क्या होता है कि जो गुड्डू वो, मतलब जो बाबू मुन्ना भैया होते हैं, मुन्ना भैया की शादी मिर्जापुर टू के अंदर में मुन्ना भैया की शादी उस पॉलिटिशियन की लड़की के साथ में करवाया जाता है। इसमें जो कालीन भैया होते हैं उसका मेन रीजन क्या होता है, ठीक है, रीजन ये रहता है कि भैया अगर आप उस लड़की से शादी करोगे तो एक तो आपके पापा की जो पहुंच है ना, पावर है, वो अपने आप बढ़ जाएगी, आप राजनीति में आ सकते हो, ठीक है, आपको रोक टोक करने वाला कोई नहीं होगा, जिसके कारण से उस लड़की के साथ में, उस नेता की लड़की के साथ में शादी करवाई जाती है। तो एक तरह से नातेदारी व्यवस्था है, संगोत्रीय व्यवस्था हम इसको कहते हैं, संगोत्रीय संबंध कहते हैं, ठीक है। इसमें रीज, इसका रीजन क्या होता है कि आपका जो समुदाय है ना वो बढ़ जाता है। अब देखो मेरी शादी होने से पहले हम बात करें, एग्जाम्पल टेक्निकल एग्जाम्पल लूँ तो मैं, हमारी शादी होने से पहले क्या था कि हम पांच छह लोगों का परिवार था। अब हमारी शादी हुई, एक नया मेंबर आ गया हमारे घर में जुड़ गया। साथ ही साथ क्या हुआ, एक नया मेंबर जुड़ने के साथ जो उनकी फैमिली थी, पांच छह सात लोगों की जो फैमिली थी, उनसे भी हमारी जान पहचान हो गई, वो भी हमारी फैमिली की तरह हो गए। अगर कुछ बात होता है इन फ्यूचर, कभी भगवान ना करे कभी हो किसी घर में, बट अगर कोई बात होता है तो मेरी पांच लोग तो खड़े ही खड़े हैं, बाकी उनका परिवार से भी आएगा, ठीक है। तो एक हमारा परिवार का जो स्ट्रेंथ था ना वो बढ़ता चला गया। तो संगोत्रीय संबंध किस तरह से, किस तरह से उसकी जरूरत पड़ती थी उस समय पे, ये क्वेश्चन बनकर आता है। एक टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में भी इसको देखा जाता है। पितृसत्तात्मक ढांचा क्या होता है भैया, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में देखने को मिल जाता है। देखो जो मेरे पिता का है वो मेरा होगा, जो मेरा है वो मेरे पुत्र का होगा, जो मेरे पुत्र का है उसके पुत्र का होगा। इस तरह का जो पितृसत्तात्मक मतलब पिता का अधिकार बेटे को, बेटे का अधिकार उसके बेटे को, इस तरह से जो मिलता है ना उसको हम पितृसत्तात्मक कहते हैं। मातृसत्तात्मक में क्या होता है, माता का जो भी अधिकार है, जो भी राइट्स हैं, जो भी उसके पास में धन पूंजी, जो भी संपत्ति है, वो सीधा सीधा बेटी को मिले, बेटी का फिर उसकी बेटी को, फिर उसकी बेटी को। यहाँ पे पुराना जो फेमिनिज्म वाला चलता है ना, जो मतलब लड़कियों को ही पास किया जाता है पूरा चीजें, ठीक है, अधिकार जो भी संपत्ति है, वहां पे हम मातृसत्तात्मक बोलते हैं। पर यहाँ पे पितृसत्तात्मक में आ जाता है पिता के द्वारा बेटे का, बेटे के द्वारा उसके बेटे का, फिर उसके बेटे का, फिर उसके बेटे का, इस तरह से पितृसत्तात्मक ढांचे का निर्माण किया जाता है। इसमें तीसरा टॉपिक भी आता है। तीसरा टॉपिक रहता है वैदिक काल में वर्ण की भूमिका। अगर आप वैदिक काल की बात करो ना, वैदिक काल है क्या, वैदिक काल कहते हैं किसे, जहां पे वेदों की बात की जाती है, किस तरह से वेदों का निर्माण हुआ, क्या था, किस तरह से पूरी व्यवस्था थी। तो वैदिक काल के अंदर में वर्ण की भूमिका किस प्रकार की थी, ये क्वेश्चन बनकर आता है। देखो यहाँ पे स्टार्टिंग में तो वर्ण ही व्यवस्था थी, वर्ण व्यवस्था थी। इसमें यह था कि आप क्या आपके अंदर में काबिलियत है उसके आधार पर वर्ण को बांटा जाता था। अगर किसी शूद्र के घर में बहुत बलवान बच्चा पैदा हुआ है तो अपने आप ही क्षत्रिय के अंदर में आ जाएगा। किसी आ, मतलब मान लो किसी आ, ब्राह्मण के घर में बहुत ही ज्यादा बेकार क्रूप बच्चा पैदा हुआ है, उस कुछ बुद्धि नहीं है, तो अपने आप ही शूद्र के पास चला जाएगा। इस तरह से पूरी व्यवस्था थी, वो शूद्र का कार्य करेगा। पर समय के साथ में क्या हुआ कि जो जिस घर में पैदा हुआ वो उसी का बनकर रह गया, चाहे भले उसके अंदर में चीजें हो ना हो। बट जो स्टार्टिंग में वर्ण व्यवस्था का निर्माण किया गया था वो इस पर्पज से नहीं किया गया था, जो था कि आप क्या काबिलियत के आधार पर किया गया था, पर यहाँ पे काबिलियत को नहीं देखा जाता, ये चीजें रही। और उसी के साथ साथ में यहाँ पे जाति व्यवस्था का आरंभ देखा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर फिफ्थ की ओर। चैप्टर नंबर फिफ्थ में हम बात करते हैं लौह युगीन संस्कृतियों के बारे में हम बात करते हैं। अब देखो यहाँ पे ना सबसे पहले तो ताम्रपाषाण संस्कृति आई, जहाँ पे हमने तांबे का उपयोग सीखा। तांबे के उपयोग के बाद किस तरह से परिवर्तन हमें देखने के लिए मिल जाता है समाज के अंदर में। उसके बाद आपको तांबे के बाद लोहे का उपयोग जो मानव के द्वारा किया जाने लगा, तो लोहे के उपयोग के बाद सामाजिक संरचनाएं जो लोह युगीन संस्कृतियों के अंदर में सामाजिक ढांचा, जो सामाजिक संरचना उसके अंदर में क्या परिवर्तन आया, किस तरह से बदलाव आया, ये एक टॉपिक रहता है इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर नंबर फिफ्थ के अंदर में। तो यहाँ पे लोहे के उपयोग के बाद क्या हुआ, औजार बनाना लोगों ने सीखा, किस तरीके से औजार बना सकते हैं, उसका उपयोग कैसे कर सकते हैं। पहले पत्थरों के औजार बनाते थे तो उतने कारगर नहीं थे, उतने ज्यादा यूजफुल नहीं थे, पर समय के साथ में क्या हुआ, उन्होंने लोहे के औजार बनाना सीखा, ठीक है, जिसके कारण से वो ज्यादा यूजफुल रहे और उसको अच्छे तरीके से यूज कर पाए और ज्यादा सुटेबल रहे। समय के साथ में उसको ज्यादा दूर तक के लिए शिकार करना ईजी रहा, ठीक है, यूजफुल रहे एक तरह से लोहे युगीन संस्कृति के अंदर में। तो यहाँ पे किस तरह से सामाजिक ढांचे के अंदर में विकास हुआ, संस्कृति हुआ विकास किस प्रकार से हुआ, ये आपको बताना है लोह युगीन संस्कृति के अंदर में। ठीक है, चैप्टर नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर में हम बात करते हैं टोटल चार टॉपिक के बारे में। यहाँ पे पहला टॉपिक आपका आता है ये कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में समाज में होने वाले बदलाव, भौतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक और धार्मिक परिवर्तन के बारे में। अब देखो छठी शताब्दी के अंदर में किस तरह से समाज के अंदर में बदलाव आया, चाहे आप भौतिक, सांस्कृतिक या सामाजिक और धार्मिक आधार पर बात करो। अब छठी शताब्दी के अंदर में क्या हुआ कि देखोगे आप बौद्ध धर्म का स्टार्टिंग हो चुका था, जैन धर्म का स्टार्टिंग हो चुका था, दोनों धर्म का आरंभ हो चुका था और इनका जो प्रचार प्रसार था ना बहुत जोरों शोरों से फैल रहा था पूरे भारत के अंदर में और भारत से बाहर भी इन धर्मों को फैलाया जा रहा था अलग अलग राजाओं के द्वारा, चाहे आप सम्राट अशोक की बात करो, किसी और की बात करो।
ठीक है, तो वहां पे अलग अलग रोल थे इनके कि किस तरह से इनका प्रचार किया जा सके, ठीक है, प्रसार किया जा सके, इनके जो धार्मिक ग्रंथ थे ग्रंथ थे वो किस तरह से बनाए जा रहे थे, ठीक है, स्मारक किस तरह से निर्माण किए जा रहे थे, किस व्यक्ति का कितना योगदान होगा इन धर्मों के अंदर में, ये एक इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। अब देखोगे छठी शताब्दी और सातवीं शताब्दी के अंदर में कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म जैसे ग्रंथ धर्मों का उदय हुआ, ठीक है, और यहाँ से ये स्टार्टिंग हो जाता है, किस तरीके से एक आइडियोलॉजी बनता है, लोगों के बीच में प्रसिद्ध होता है, किस तरीके से फैलाव होता है, किस तरह से प्रसार होता है, ये हमें देखने के लिए मिलता है। पर यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि इनका उदय हुआ क्यों। देखो किसी भी चीज का उदय होने का मेन रीजन क्या रहता है कि सेटिस्फेक्शन ना मिलना, ठीक है। मान लो कल होकर कोई व्यक्ति एक अपना नया इंस्टीट्यूट खोल देता है, जिस जगह मैं पढ़ाता था, अब वहां से एक टीचर थे, उन्होंने अपना खुद का एक इंस्टीट्यूट खोल लिया, मान के चलते हैं फॉर एग्जाम्पल, तो उन्होंने क्यों खोला, कहीं ना कहीं कोई मन में रीजन रहा होगा, ठीक है, उनको सेटिस्फेक्शन नहीं मिला होगा या कुछ और रीजन रहा होगा जिसके कारण से उन्होंने अपना खुद का एक वो स्टार्ट किया, एक आइडियोलॉजी के साथ में चीजें चली। पॉलिटिकल पार्टीज हैं भारत के अंदर में इतनी सारी, अगर एक पार्टी रहती तो भी चल जाता, पर क्या रीजन क्या है कि हर व्यक्ति की सोच एक जैसी नहीं है, तो अलग अलग आइडियोलॉजी के लिए अलग अलग पार्टियों का निर्माण किया गया। केजरीवाल जी की आइडियोलॉजी थी कि भैया हम भ्रष्टाचार को मिटाएंगे, तो उन्होंने आम आदमी पार्टी बना ली। बात अलग है कि अभी उनके ज्यादातर मंत्री भ्रष्टाचार के केस में जेल में है, ठीक है। अब बीजेपी का आइडियोलॉजी था कि भैया हम हिंदू धर्म को लेकर चलेंगे, तो उन्होंने अपनी अलग पार्टी बना ली, ठीक है। कांग्रेस की एक आइडियोलॉजी थी भैया हम पूरा मतलब धर्मनिरपेक्षता के आधार पर बात करेंगे, उन्होंने एक अलग उसकी आइडियोलॉजी पे चलने लगे, ठीक है। बट रियलिटी क्या है वो आप सब जानते हो, यहाँ पे हम उसके बाद अंदर में नहीं घुसेंगे डीपली, पर कहने का मतलब क्या कि किस तरह से धर्म का निर्माण हुआ और किस आधार पर भौतिक, सामाजिक और धार्मिक परिवर्तन हमें देखने के लिए मिल जाता है, ये आपको यहाँ पे बताना है। इसका दूसरा टॉपिक, तीसरा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको दोनों को सही से पढ़ना है। यहाँ पे दूसरा हमारा टॉपिक आता है जैन धर्म की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई, ठीक है, जैन धर्म की उत्पत्ति का क्या कारण था, कौन कौन से गुरु हुए, इनकी क्या शिक्षाएं थी, ठीक है, प्रमुख व्रत कौन कौन से बताए गए, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे बताना है। तो पूरा जैन धर्म आपको डिटेल से यहाँ पे समझाना है। जैन धर्म के बारे में ऑलरेडी हमने The E Nub के पूरा वीडियो बना रखा है, तो वहां से भी जाके देख सकते हो। और जो M H I zero six की बात करो या किसी और बुक की बात करो MA History की, तो सभी बुक्स की वीडियो The E Nub के ऊपर अवेलेबल है। जितनी वीडियो डाली हुई है उतनी वीडियो अगर आप देख लेते हो सही से तो आपके अच्छे नंबर बन सकते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज अगर मैं बोलूं तो आपको करना क्या है, तो लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो जरूर देखना है। The E Nub के ऊपर में आपको मिल जाएगा हर प्लेलिस्ट के अंदर में, जो भी आपका सब्जेक्ट है ना MA History का, हर प्लेलिस्ट के अंदर में आपको फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो मिलेगी। उस वीडियो को जरूर देखें आप। अगर आप एक वीडियो देखते हैं फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर का, तो उससे आपका बेनिफिट ये रहेगा कि आप एक आइडिया लगा पाएंगे कि most repeated most important question कौन से हैं, क्वेश्चन का पैटर्न किस तरीके से पूछा जा रहा है, ठीक है, पूरा सॉल्व है तो आपका ना एक बहुत अच्छा स्कोप बन जाएगा नंबर गेन करने का। और पीछे जिन बच्चों ने भी देखकर उस वीडियो को एग्जाम दिया तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा है उन बच्चों का, अच्छे नंबर मिले हैं। तो उसके बेसिस पे मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि आप भी उस वीडियो को देखें, The E Nub के ऊपर में आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट के अंदर में। साथ ही साथ अगर आपको MA History का नोट्स चाहिए, अगर आप नोट्स स्टडी करना चाहते हो, ठीक है, तो इसी तरह के प्रॉपर नोट्स आपको मिल जाएंगे ब्लॉगर पे, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। गूगल ब्लॉगर पे जाइए, वहां से आप बाकी MA History का जो भी सब्जेक्ट है उसके वहां से नोट्स ले सकते हैं, ठीक है, और वो भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपके एग्जाम के लिए। चलिए यहाँ पे आगे वीडियो स्टार्ट करते हैं।
चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर में आपका जो ये टॉपिक है जैन धर्म का, बौद्ध धर्म का, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दोनों टॉपिक पूछे जाते हैं, दोनों के पैटर्न सेम होते हैं कि बौद्ध धर्म की प्रमुख शिक्षाएं क्या थी, प्रमुख सिद्धांत क्या थे, बौद्ध धर्म की उत्पत्ति हुई किस प्रकार से, ठीक है, क्या रीजन था उत्पत्ति का, ये सारा कुछ आपको बताना होता है। सेम यही क्वेश्चन जैन धर्म को लेकर भी आता है, तो दोनों टॉपिक को आपको स्टडी करना है सही तरीके से। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है, एक तीसरा टॉपिक आता है यहाँ पे, दीनयान और महायान है क्या, ठीक है। देखो बौद्ध धर्म के अंदर में एक पूरी तरह एक विचारधारा है दीनयान महायान का, बौद्ध धर्म का एक पार्ट है, तो किस तरीके से विकसित हुआ ये आपको बताना, दीनयान महायान, ठीक है। इसके बेसिस पे टिप्पणी के क्वेश्चन भी बनकर आते हैं दस नंबर में, टिप्पणी बेसिस क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चंस, ठीक है, कि टिप्पणी लिखिए दीनयान महायान पे, तो ये आपको यहाँ पे बताकर चलना होगा, ठीक है। अगले आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर सेवन, जहां पे हम बात करते हैं मध्य और प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में बौद्ध, जो बौद्ध धर्म है उसका उदय के अद्भुदय किस प्रकार से हुआ, सॉरी बौद्ध धर्म का उदय किस प्रकार से हुआ ये हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे देखोगे ना राइज ऑफ बौद्ध धर्म इन सेंट्रल और मतलब जो प्रायद्वीपीय भारत है और सेंट्रल भारत के अंदर में किस तरह से हुआ, तो यहाँ पे देख यही क्वेश्चन बनकर आता है आपके एग्जाम के अंदर में भी कि मध्य और प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में बौद्ध धर्म का प्रसार किस तरीके से बौद्ध धर्म फैला, प्रसार किस तरह से हुआ बौद्ध धर्म का, ये बताइए। अब देखो बौद्ध धर्म के प्रसार के लिए अगर आपने पढ़ा होगा अशोक सम्राट अशोक के बारे में, तो उन्होंने अपने बच्चों को काम पे लगाया, अलग अलग जगह भेजा कि जाओ बौद्ध धर्म का प्रसार करो। भारत में ही बौद्ध धर्म का उदय हुआ, जैन धर्म का उदय भारत के अंदर में हुआ, और सबसे ज्यादा बौद्ध धर्म माने जहां पे बौद्ध धर्म को फॉलो करते हैं लोग वो चीन है। तो भारत से कैसे चीन पहुंचा, किस तरह से अलग अलग राज्यों तक बौद्ध धर्म को फैलाया गया। अफगानिस्तान के अंदर में कई सारे बड़े बड़े पहाड़ थे जहाँ पे बौद्ध धर्म के बौद्ध गौतम बुद्ध की बड़ी बड़ी मूर्तियां बनी हुई थी, तो किस तरह से वो मूर्तियां बनाई गई, किस तरह से उसको फैलाया गया, ये सारा चीज आपको देखने को मिल जाता है। तो प्रसार किस तरह से हुआ बौद्ध धर्म का, किस तरह से प्रचार प्रसार हुआ, लोग किस तरीके से जुड़े, इस धर्म का मतलब विकास किस प्रकार से हुआ, पूरी विकास की प्रक्रिया आपको यहाँ पे समझानी है। तो ईजी क्वेश्चन है, इजीली आप इसको कर सकते हो, ठीक है। बढ़ते अगले चैप्टर की ओर, चैप्टर नंबर एट, जहां पे हम बात करते हैं शहरी वर्ग और व्यापारिक शिल्पकार खेतिहारी बस्तियों के बारे में, ठीक है। चैप्टर नंबर एट जहां पे हम बात करेंगे, इसके अंदर में जो टॉपिक आता है भारत में दूसरे शहरीकरण की प्रकृति के बारे में। अब देखो शहरीकरण होता क्या है, शहरों का विकास होना, ठीक है। जैसे मैं दिल्ली के अंदर में बुराड़ी के अंदर में रहता हूँ, तो आज से पंद्रह साल पहले जब हमारा घर बना था तो यहाँ पे एक सिंगल घर था मेरा, आसपास में ज्यादा विकास नहीं था, ठीक है। दूर दूर पर एक एक दो दो घर दिखते थे और यहाँ से हमारे घर से डायरेक्टली हाईवे जो मेन था, ठीक है, वो दिख जाता था कि देखो वो रात में गाड़ियां चल रही हैं। बट आज के समय में इतना कंजस्टेड हो चुका है कि अगर मैं कभी ट्रैफिक जाम में फंस गया ना तो डेढ़ दो घंटे तो घर पे रिजर्व करके चलने होते कि भैया डेढ़ दो घंटे बाद ही आऊंगा, ठीक है, इतना कंजस्टेड हो चुका है। तो किस तरह से शहर का निर्माण हुआ, तो शहर के निर्माण के लिए सबसे मेन चीज दो चीजें होती हैं। एक तो तकनीकी विकास, किस तरह से तकनीकी विकास हो रहा है, रोजगार, ठीक है, लोगों का प्रवास करना, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह प्रवास करना, विस्थापित होना, ये शहर को बनाने में बहुत ज्यादा कारगर सिद्ध होते हैं। अब मैं ही हूं यहाँ पे, बिहार से हम आए, रीजन क्या था, तो एजुकेशन के लिए, जॉब के लिए, जिसके कारण से हम बिहार से यहाँ पे आए, ठीक है। और हमारे आने से, बसने से यहाँ पे हमने घर बनाया, बसा। हमारे साथ साथ बहुत सारे लोग भी इसी तरीके से अलग अलग जगह से आए, कोई बिहार, यूपी, मध्य प्रदेश, अलग अलग जगह से आके बसे। तो वो जो प्रवास हुए ना, एक जगह छोड़कर दूसरी जगह हम जाके विस्थापित हुए, प्रवास हुए, उन्हीं व्यवस्थाओं के कारण से ना ये शहर का हम निर्माण करते हैं। किसी भी शहर का निर्माण में ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया जाता है। तो भारत के अंदर में दूसरे शहरीकरण की प्रति, पर, प्रकृति है किस प्रकार की, नेचर किस प्रकार का है, तो यहाँ पे दूसरे शहरीकरण की अगर आप बात करो तो जो पहला शहरीकरण देखा जाता है तो तीसरी से लेकर दूसरी जो तीन से लेकर दो ईसा पूर्व की अगर आप बात करोगे तो सिंधु घाटी सभ्यता के अंदर में देखने को मिलता है कि किस तरह से शहर का निर्माण हुआ। क्योंकि जो सिंधु घाटी सभ्यता को अगर आप स्टडी करोगे तो प्रॉपर एक शहर के तौर पे देखने के लिए मिलता है हमें कि किस तरह से इमारतें थी, किस तरह से लोगों का घर मकान बनाई गई थी, निचला शहर, दुर्ग शहर किस तरह से बना गया था। तो प्रॉपर एक शहर का हमें आभास होता है। तो पहला जो शहर की प्रकृति हमें देखने के लिए मिलती है सिंधु घाटी सभ्यता के अंदर में हमें देखने के लिए मिल जाती है। वहीं पर अगर आप दूसरे प्रकृति की बात करो तो आपको छठी शताब्दी के अंदर में मगध के अंदर में देखने के लिए मिल जाता है। मगध का विकास कैसे हुआ? मौर्य साम्राज्य की जो सबसे बड़ी राजधानी थी, जो प्रमुख राजधानी के तौर पर माना जाता था, मगध को माना जाता था। मगध कहाँ है? तो भैया बिहार के अंदर में पड़ता है मगध, ठीक है, मगध बिहार के अंदर में, ठीक है। आगे हम बात करते हैं, मगध इंपॉर्टेंट था पूरे बिहार को, पूरे इंडिया को लीड करने के लिए ना मगध से ही लीड किया जाता था, मगध से ही पूरे रूल रेगुलेशन को कायम किया जाता था मौर्य साम्राज्य के अंदर में। मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत दो राजधानियां बनाई गई। कौन कौन सी दो राजधानियां थी, चलिए आप बताइए, देखते कितने स्टूडेंट को पता है। एक हिंट भी मैं दे देता हूं, जिसमें जो दो राजधानी बनी थी उसमें से एक राजधानी जिसका आधुनिक नाम पटना है, तो पुराना नाम क्या था, वो एक राजधानी का नाम था। दूसरा राजधानी का नाम आप बताइए कि कौन से राजधानी थे मौर्य साम्राज्य के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर नाइन, जहां पे हम बात करते हैं चैत्य विहार और उनके आदिवासी समूहों के अंतर्गत संपर्क के बारे में। अब देखो यहाँ पे ना जो क्वेश्चन में लिखा है ना चैत्य और विहार, ये होता क्या है? चैत्य मतलब क्या होता है कि बौद्धकालीन पवित्र जो पवित्र स्थल थे, बौद्धकालीन समय जब हम बात करते हैं ना बौद्ध के टाइम पीरियड के बारे में, तो बौद्ध के टाइम पीरियड के अंदर में कौन कौन से पवित्र स्थल थे, किस तरह के स्मारक थे, उसको हम चैत्य बोलते हैं। विहार क्या होता है, तो जो अलग अलग एक एक मतलब जिसके अंदर ना सभी ओर से मतलब एक बीच में ना एक मतलब मान के चलो कोठरी जैसा है, ठीक है, और उसके आसपास में इमारतें बनी हुई हैं, ठीक है, आसपास में ना कक्ष है, ठीक है, एक कक्ष है और उसके आसपास में कोठरी है। मान लो यहाँ पे एक रूम बना दिया और आसपास में पूरा कोठरी जैसी व्यवस्था है, उसको हम विहार कहते हैं, ठीक है। तो ये भी बौद्ध धर्म का एक प्रमुख स्थल के तौर पर देखा जाता है। बौद्ध सांची का स्तूप आपने देखा होगा, ठीक है, अलग अलग तरह की जो चीजें होती हैं वो भी एक स्थल के तौर पर, स्मारक के तौर पर मान के चलते हैं, ठीक है। तो चैत्य और विहार जैसी चीजों का निर्माण किया गया। आदिवासी समूह और इसके बारे में अगर हम बात करें तो इस चैप्टर के अंदर में एक टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है, जिसके अंदर में टॉपिक बनकर ही आता है बौद्ध धर्म की प्रमुख विशेषताओं के बारे में। बौद्ध धर्म जो है उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, किस तरह की विशेषता रही बौद्ध धर्म के अंदर में, उसकी शिक्षाएं क्या थी, ठीक है, उनके शिक्षाओं के आधार पर किस तरह की विशेषता रही, किस तरह से प्रचार प्रसार हुआ, वो यहाँ पे आपको डिफाइन करना होगा। जो बौद्ध धर्म के टॉपिक है ना, कई जगह आपको रिपीट होते हुए दिख रहे हैं, जैन धर्म के रिपीट होते हुए दिख रहे हैं, तो दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है, दोनों को आपको स्टडी करके चलोगे। लाइटली नहीं लेना है कि यार हो जाएगा, हमने पढ़ रखा है, लाइटली मत लेना। जब आप ना 500 वर्ड के लिए तैयारी कर रहे हो ना कि 500 वर्ड आपको लिखना है, क्योंकि आपके एग्जाम के अंदर में, IGNOU के अंदर में वर्ड लिमिट बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। आप वर्ड लिमिट के अंदर में आंसर लिख रहे हो या नहीं लिख रहे हो, वर्ड लिमिट को फॉलो कर रहे हो नहीं कर रहे हो, उसके बेसिस पे ही आपको अच्छे नंबर मिलते हैं। अगर आप वर्ड लिमिट को फॉलो करके अच्छे तरीके से आंसर प्रेजेंट करते हो, अच्छे तरीके से लिख रहे हो, तो आपको अच्छे नंबर मिलने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अगर आप 500 वर्ड के लिए स्टडी कर रहे हो ना, तो कम से कम आपको 1000 वर्ड की सोच के चलना पड़ेगा। जब 1000 वर्ड सोच के चलोगे तब आप जाके 500 वर्ड के अंदर में आंसर लिख कर आ पाओगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये रहता है बौद्ध धर्म की प्रमुख विशेषताओं के बारे में। साथ ही साथ यहाँ पे एक भाई कई बार क्वेश्चन ये भी बनकर आ जाता है कि सम्राट अशोक का क्या योगदान था बौद्ध धर्म के अंदर में। तो देखो, सम्राट अशोक ने अपने बच्चों को काम पे लगाया, जिसमें उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया, कई सारे स्मारक बनवाए, ठीक है, बौद्ध धर्म के लिए धार्मिक जो ग्रंथ लिखवाए जा रहे थे उसके अंदर में भी योगदान दिया गया सम्राट अशोक के द्वारा में। तो किस तरीके से क्या योगदान रहा बौद्ध धर्म के लिए लेकर, ठीक है, सम्राट अशोक का, वो आपको यहाँ पे बताना होगा। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टेन, जहां पे हम बात करते हैं प्रारंभिक तमिल समाज के बारे में और उनकी संस्कृति और चीर परंपराओं के बारे में, चीर परंपराओं के बारे में, ठीक है, कि किस तरह का क्या उनकी संस्कृति रही, परंपराएं किस प्रकार की रही, ये तमिल समाज के अंदर में। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बनकर ये आता है कि भाई तमिल समाज के बारे में जो भी हमें जानकारियां मिलती हैं उसके अध्ययन का स्रोत क्या है, किस तरीके से हम उसके बारे में बताते हैं। तो अध्ययन के स्रोत पे हम दिखा देखते हैं कि संगम युग के प्रारंभिक ऐतिहासिक काल जो है, संगम टाइम पीरियड के जो संगम ग्रंथ मिले उसके आधार पर हम चीजों को बता पाते हैं, ठीक है। संगम साहित्यों के आधार पर हम बता पाते हैं कि ये चीजें रही थी, ठीक है, इस तरीके से इस चीज का निर्माण किया गया, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। तो संगम साहित्य के आधार पर भी हम ये चीजें बताते हैं, ठीक है। समझ में आता है ये वाला टॉपिक आपको। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर इलेवन, जहां पे हम बात करते हैं विवाह, पारंपरिक जीवन, अस्पृश्यता धारणाएं और वर्ण जाति के बदलते स्वरूप के बारे में। इसके अंदर में भी टोटल चार टॉपिक आते हैं, जिसमें पहला टॉपिक आपका यही रहता है कि बौद्ध, जैन तथा हिंदू ग्रंथों के अनुसार में पति पत्नी के कर्तव्य क्या है, एक पति का कर्तव्य क्या है, एक पत्नी के कर्तव्य क्या है, इसके बारे में बात की जाता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बट अगर आज के समय में जो रियलिटी है इस टॉपिक का, अगर आप उसको दिखाओगे, किसी लड़की को बताओगे, तो आज के समय में ना सो कॉल्ड फेमिनिस्ट करके एक विचारधारा बहुत ज्यादा ट्रेवल करती है। अभी मैं कुछ देर पहले एक वीडियो देख रहा था जिसके अंदर में एक मतलब लेडी थी, वो उनका ये कहना था कि आज के समय में जो हाउस वाइफ है ना, जो घर के कार्य हैं, उसको बहुत छोटा बना दिया गया है। अगर जब तक आप किसी फर्म में जाकर बाहर नहीं कमा रहे हो, जब तक आप फेमिनिस्ट नहीं हो, ठीक है, आप सही मायने में औरत अपनी जिंदगी नहीं जी रहे हो, आप इक्वलिटी का मतलब समानता नहीं है आपके बीच में, औरत और आदमी के बीच में इक्वलिटी नहीं है, ये बोला जा रहा था, ठीक है। बट ऐसा रियलिटी नहीं है। बौद्ध धर्म, जैन धर्म और हिंदू ग्रंथों के अनुसार एक पति का कर्तव्य क्या है, एक पत्नी का कर्तव्य क्या है, किस हिसाब से कर्तव्य को बांटा गया है, ये आपको समझ में आता है। ऐसा नहीं है कि पत्नी को अगर हम घर में रख रहे हैं कि भैया घर में आपको रहना है, अपने बच्चों को देखभाल करना है, अपने घर को संभालना है, ठीक है, तो वो छोटी हो गई और पति बड़ा हो गया, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। वो भी एक इतना बड़ा इंपॉर्टेंट वर्क है जो सबके बस का नहीं है।
आज के समय में ट्रेडिशन क्या चल रहा है और आने वाले समय में ये बढ़ चढ़ कर बढ़ चल कर बढ़कर होगा, ठीक है, कि लोग एक ऐसी हाउसवाइफ को हायर करेंगे जो उनके बच्चों को देखभाल करे, जो उनके घर को संभाले, ठीक है। पत्नियां कमा रही होंगी तो एक अलग से एक औरत को हायर किया जाएगा जो उनके चीजों को संभाले, ठीक है, तो वो कर्तव्य उनका निभाएगी, ठीक है। पर अगर आप हमारे हिंदी जो हिंदू ट्रेडिशन से देखोगे आप, ठीक है, कल्चर देखोगे या बौद्ध धर्म या जैन धर्म के अंदर में देखोगे तो पहले से ही इन कर्तव्यों को बताया गया है कि किस तरह से पति की निर्भरता पत्नी के ऊपर में, पत्नी की निर्भरता पति के ऊपर में, दोनों का कर्तव्य क्या है, किस तरीके से दोनों साथ में लेकर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, क्या जो मतलब होता है कि, कि वचन है, किस तरह से एक दूसरे के लिए डिग्निटी है, सोलवेबिलिटी है, वो किस तरीके से मेंटेन की जाती है, उन सभी चीजों के बारे में यहाँ पे बात की जाती है। तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, आप इसको स्टडी करके चल सकते हो, पर उतना ज्यादा मैंने देखा नहीं है पीछे कि कई बार एग्जाम में पूछा जाए, बट फिर भी आप स्टडी करके चलना। देखो ये वाला जो सेकंड टॉपिक है ना, विवाह के प्रकार, ये वाला टॉपिक एग्जाम मतलब वो टिप्पणी बेस में पूछा गया है। विवाह के प्रकार होते क्या है, तो भैया आज के समय में विवाह के दो तीन प्रकार देखने के लिए मिलते हैं। एक विवाह होता है भैया अरेंज मैरिज, जो मम्मी पापा पसंद करते हैं वो करवा देते हैं। दूसरा विवाह होता है लव पर लव प्लस अरेंज मैरिज, जिसमें लड़का लड़की पहले से ही प्यार किए, लव किए, उसके बाद में भैया मम्मी पापा के राजा रजामंदी से शादी हो गई, तो दूसरा हो गया लव प्लस अरेंज मैरिज। तीसरा होता है भैया भगाकर शादी करना, लव मैरिज करना, जिसको हम लव मैरिज बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीजें हैं आज के समय की। पर जब आप पौराणिक ग्रंथों के अंदर में देखते हो, हिंदू साहित्य के अंदर में देखने के लिए मिलते हो, धार्मिक ग्रंथों के अंदर में देखने के लिए मिलता है, तो वहां पे अलग अलग तरह के विवाह के प्रकारों का वर्णन किया गया। दैत्य विवाह, ठीक है, किस तरह से होता था, देव विवाह किस तरह से होता था, ठीक है, चांडाल विवाह किस तरह से होता था, ठीक है। तो किस तरीके से कौन से विवाह का क्या मतलब था, क्या अर्थ था, समाज के अंदर में कौन से विवाह को एक्सेप्ट किया जाता था, कौन से विवाह को एक्सेप्ट नहीं किया जाता था, इसके बारे में बताया गया है। तो ये वाला टॉपिक भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला टॉपिक जो हमारा आएगा, वर्ण और जाति के संदर्भ में परिवर्तन और समाज के स्वरूप के बारे में बात करते हैं। किस तरीके से वर्ण और जाति के संदर्भ में परिवर्तन हुआ और समाज का जो स्वरूप है उसके ऊपर में इंपैक्ट देखने के लिए मिलता है। देखो स्टार्टिंग के ही टॉपिक्स के अंदर मैंने बताया था आपको कि वर्ण व्यवस्था किस प्रकार की थी और इसका मोटिव किस प्रकार का था, किस तरीके से वर्ण व्यवस्था को आगे बढ़ाना था। पर समय के साथ में इसमें परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। धीरे धीरे वर्ण व्यवस्था जाति व्यवस्था के अंदर में आ जाता है और एक पितृसत्तात्मक या मातृसत्तात्मक आधार पर चलने लगता है कि अगर आप इस जाति में जन्म लिए हो तो आपका यही रहेगा, आपके जो नॉलेज है या विजडम है उसके बाद उसके ऊपर में बात नहीं की जाती है कि आपकी ये क्वालिटी है तो आपको उसके आधार पर ये कार्य करना चाहिए, इसके ऊपर में यहाँ पे बिल्कुल बात नहीं की जाती है। तो किस तरह से वर्ण और जाति के संदर्भ में परिवर्तन हुआ समाज के अंदर में, उसके स्वरूप के अंदर में परिवर्तन हुआ, ये आपको यहाँ पे बताना होता है। चौथा टॉपिक यहाँ पे आता है वर्ण व्यवस्था के उत्पत्ति और विकास के बारे में। वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति किस प्रकार से हुआ, उसका विकास किस प्रकार से हुआ, किस तरीके से वर्ण व्यवस्था बना, ये आपको यहाँ पे बताना होता है, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जहां पे हम बात करते हैं प्रारंभिक मध्यकालीन समाजों के अंदर में परिवर्तन के बारे में। जो स्टार्टिंग के समाज थे, प्रारंभिक मध्यकालीन समाज, उसके अंदर में परिवर्तन किस प्रकार से हुआ, ठीक है। और यही टॉपिक आपका बनकर भी आता है एग्जाम के अंदर में कि प्रारंभिक मध्यकालीन समाज के अंदर में परिवर्तन किस प्रकार से हुए, ठीक है, ये चीजें।
रहती है। इसके अंदर में अगर आप देखोगे प्रारंभिक मध्यकालीन समाज के अंदर में परिवर्तन के बारे में, तो जो मध्यकालीन समाज की अवधारणा क्या है, ठीक है, मतलब एक आइडियोलॉजी क्या है, किस तरह की अवधारणा होती है समाज की, किस तरह से समाज के निर्माण होता है, आइडियोलॉजी क्या है समाज का। इतिहास लेखन के अंदर में, ठीक है, जो कला विधिकरण जो समस्या है वो किस तरह से निकल कर आती है, किस तरीके से उसको बांटा गया, ठीक है। अगर आप देखोगे ना प्रारंभिक मध्यकालीन समाज, तो उसको अलग अलग पार्ट्स में बांटकर लिखा गया। हिंदू लोगों के लिए एक प्रॉपर जो एक टाइम पीरियड था जहाँ पे धार्मिक आधार पर बढ़ रहा था, तो उसको हमने हिंदू युग में बांट दिया, ठीक है। प्रारंभिक मध्यकालीन समाज के अंदर में एक पूरा दौर है जिसको हम हिंदू युग के तौर पर डिवाइड करते हैं। दूसरा दौर जहां पे अरबों का आक्रमण होता है, जहां पे हम मुस्लिम युग के तौर पर उसको डिवाइड करके चलते हैं। तीसरा युग जो प्रारंभिक मध्यकालीन समाज की अगर आप बात करोगे तो आधुनिक युग के तौर पे होता है। आधुनिक युग के अंदर में क्या जाता है कि भैया किस तरह से ब्रिटिश काल का शुरुआत हो जाता है, किस तरह से तकनीकी विकास होता है, इस तरीके से हमने इसको बांटा। तो यहाँ पे प्रारंभिक मध्यकालीन समाज के बारे में बात करते हैं कि समाज का निर्माण किस तरह से हुआ और किस तरीके से इसके काला विधिकरण किया गया, किस तरीके से इसको टाइम में डिवाइड किया गया, ये आपको यहाँ पे बनकर आ जाता है क्वेश्चन। दो क्वेश्चन रहते हैं, एक तो प्रारंभिक मध्यकालीन समाज के अंदर में परिवर्तन और दूसरा समाज को किस तरीके से समय अवधि के अंदर में बांटा गया, ये आपको बताना होता है। तो तीन समय अवधि, हिंदू युग, ठीक है, मुस्लिम युग और ईस्ट इंडिया कंपनी या फिर आधुनिक युग के तौर पर हम उसको देखते हैं, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थर्टीन, जहां पे आ जाता है शहरों के पतन, समस्या, कृषि विस्तार, भूमि अनुदान और समस्या मध्यस्थों का विकास, ठीक है। ये चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर में सामंतवाद से रिलेटेड टॉपिक आता है और किसी भी बुक के अंदर में अगर आपको सामंतवाद दिखता है ना, तो आप उस चैप्टर को तो फोल्ड करके रख लो भैया कि इसको दो चार दस बार आपको अच्छे से पढ़ना है, इसको सही से तैयारी करके चलना है, ठीक है, क्योंकि सामंतवाद के टॉपिक अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। आगे मैं बढ़ूं उससे पहले मैं आप सभी रिक्वेस्ट करूंगा सभी व्यूअर से कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और अच्छे से मेहनत कर पाएं। पीछे का आप अगर देखोगे वीडियो के ट्रैक देखोगे तो बहुत कम वीडियोस आ रही हैं The e nub के ऊपर में, हम अपना बेस्ट नहीं दे पा रहे हैं। इसका मेन रीजन ये है कि हमारा एक गोल है कि हम इस टाइम पीरियड के अंदर में इसको अचीव करें, ठीक है, आपके लिए अच्छी से वीडियो बना के लेकर आएँ, बट जो हम वीडियो डाल रहे हैं उस पर उस तरह का रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। आप वीडियो देखते हैं, उस पर लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, अपने दोस्तों तक नहीं पहुंचाते। आपका एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब ना हमें मोटिवेट करता है कि और अच्छे तरीके से हम मेहनत कर पाएँ और अच्छे तरीके से हम वीडियो बना के लेकर आएँ और अपनी जो क्वालिटी है ना वीडियो की वो इन्हेंस करें, बट वो सामने से हमें रिस्पॉन्स कई बार नहीं मिल पाता है, जिसके कारण से हम डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो मैं रिक्वेस्ट यही करूंगा कि लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, जिससे हमें और ज़्यादा बेनिफिट हो और हम और अच्छे से मेहनत कर पाएँ आप सभी स्टूडेंट के लिए और आप अच्छे से नंबर गेन कर पाएँ अपने एग्जाम के अंदर में। अब देखो, जब हम सामंतवाद के बारे में बात करते हैं तो सामंतवाद one of the important topic है आपके हिस्ट्री के अंदर में, हमेशा एग्जाम में बनकर आता ही है क्वेश्चन सामंतवाद से रिलेटेड। जब हम सामंतवाद को देखते हैं तो सामंतवाद की दो अवधारणा होती है, एक भारतीय संदर्भ के अंतर्गत सामंतवाद, ठीक है, भारतीय नजरिए के में सामंतवाद है क्या। दूसरा ये रहता है यूरोपीय संदर्भ में सामंतवाद। यूरोपीय संदर्भ में सामंतवाद अलग है, भारतीय संदर्भ में सामंतवाद अलग है, तो दोनों के अलग अलग आइडियोलॉजी हैं, दोनों को आपको स्टडी करना होगा, ठीक है। But M H I zero six के अंदर में आपको सिर्फ भारतीय सामंतवाद को पढ़ने के लिए मिलता है। वहीं पे M H I zero three के अंदर में यूरोपीय सामंतवाद, M H I zero nine के अंदर में आपको यूरोपीय सामंतवाद देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सामंतवाद का जो टॉपिक है वो स्टडी करोगे। भारतीय सामंतवाद होता क्या है, देखो सामंतवाद को इंग्लिश में हम फ्यूडलिज्म कहते हैं, ठीक है। फ्यूडलिज्म का अर्थ होता है भूमि का टुकड़ा, ठीक है। भारतीय सामंतवाद के अंदर में जो भू अनुदान व्यवस्था के थ्रू सामंतवाद का उदय हमें देखने के लिए मिलता है, बृहदेय अनुदानों के थ्रू हमें सामंतवाद का उदय देखने के लिए मिलता है। और सामंतवाद का कॉन्सेप्ट किस तरीके से वर्क करता है कि सपोज करो कोई राजा है, उसका ये पूरी मतलब क्षेत्र पे राज करता है, ये पूरा उसका साम्राज्य है, और इस साम्राज्य के अंदर में हर जगह राजा जाकर राज्य नहीं कर सकता, हर जगह कंट्रोल में रख नहीं सकता, ठीक है। अब यहाँ पे बीच में उसने अपना किला बना लिया। बीच में किला बनाने का मकसद क्या था कि पूरे जगह वो अपने कंट्रोल में रखे, पर नहीं रख सकता। उसका जो आसपास का जो क्षेत्र है ना, इधर का तो रख पा रहा है, पर इधर का जो क्षेत्र है वो उसके कंट्रोल में नहीं है, ठीक है। तो उसने क्या किया, एक ऐसे व्यक्ति को चुना और उसको इस जगह का कंट्रोल दे दिया, हक दे दिया कि आपका इस जगह पे राइट है, आप एक सेना बना सकते हो, यहाँ पे टैक्स वसूल कर सकते हो, और जो भी टैक्स वैक्स वसूल करोगे वो लाके हमें दे देना, ठीक है। बदले में हमें कुछ चाहिए नहीं, कभी अगर हमें सेना की जरूरत पड़ेगी, किसी तरह की और मदद की जरूरत पड़ेगी तो हम आपसे मांग लेंगे, ठीक है। मेन मालिक आपका मैं ही रहूंगा, बट आपके पास अधिकार है कि आप इसके ऊपर रूल रेगुलेशन कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे सामंतवाद का जो कॉन्सेप्ट था भारत के अंदर में उदय हुआ। इसका बेनिफिट क्या होता था कि अगर मान लो राजा का इधर से आक्रमण हुआ तो राजा का तो इधर तक कंट्रोल है ही है, तो यहाँ से वो संभाल लेगा। अगर इधर से आक्रमण हुआ तो ये संभाल लेगा, बंदा इधर बैठा रखा है, ठीक है। अगर राजा को हेल्प की जरूरत पड़ी तो ये बंदा भी अपना सैनिक वैनिक भेजेगा, ठीक है, इधर से वो पैसे से ही मदद करेगा। तो इस तरीके से ये कॉन्सेप्ट आगे बिल्डअप होता है और भारत के अंदर में सामंतवाद हमें देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे पर टॉपिक ये नहीं कि भारत के अंदर में सामंतवाद, यहाँ पे दूसरा टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है, दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है। दूसरा टॉपिक यहाँ पे आता है कि सामंतवाद तथा शहरी पतन की अवधारणा। अब सामंतवाद के कारण से शहरी पतन हुआ कैसे, शहर का पतन कैसे देखा जाता है। अब देखो जब सामंतवाद का उदय हुआ ना तो यहाँ पे जो लोग थे ना वो धीरे धीरे विस्थापित होने लगे, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होने लगे, ठीक है, यहाँ पे पलायन करने लगे, जिसके बाद माना गया कि सामंतवाद के कारण से शहर का पतन हो रहा है, ठीक है, सामंतवाद के कारण से शहर का पतन देखने के लिए मिलने लगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या अवधारणा है सामंतवाद के पतन, सामंतवाद से शहरी पतन का, उसको आपको यहाँ पे डिफाइन करना है, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन रहने वाला है, ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 14, जहां पे हम बात करते हैं वनों और जातियों के वर्णों, और यहाँ पे वर्ण है, ठीक है, वर्णों और जातियों के प्रसार का सुदृढ़ीकरण के बारे में, ठीक है। इसमें जो क्वेश्चन बनकर आता है कि वर्ण और जातियों के प्रसार के बारे में, कि वर्ण और जाति का प्रसार किस प्रकार से होता है, इसके बारे में ही क्वेश्चन बनकर आता है। देखो यहाँ पे अगर आप बात करो ना वर्ण और जातियों का सुदृढ़ीकरण के बारे में, तो सबसे पहला तो यही रहता है कि भैया इसका उदय हुआ कैसे, जातीय व्यवस्था का उदय किस प्रकार से हुआ, वर्णों का उदय किस प्रकार से हुआ, ठीक है, वर्ण से जातीय व्यवस्था का निर्माण किस प्रकार से हुआ, आधुनिक और मतलब जो पौराणिक ग्रंथ है उनके अंदर में किस प्रकार से डिफाइन किया गया है। तो ये पूरा आपको डिटेल में यहाँ पे बना बताना है कि उत्पत्ति किस प्रकार से हुई वर्ण व्यवस्था की, जातीय व्यवस्था की, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर फिफ्टीन, जहां पे हम बात करते हैं समाज में धर्म के बारे में, ठीक है। समाज के अंदर में धर्म किस प्रकार से था, ठीक है, प्रारंभिक मध्यकाल में धर्म की मुख्य विशेषता किस प्रकार की, ये यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आ जाता है चैप्टर नंबर फिफ्टीन के अंदर में, प्रारंभिक मध्यकाल में धर्म की मुख्य विशेषताओं को लेकर, ठीक है। अगर आप बात करोगे मध्यकाल के अंदर में धर्म की मुख्य विशेषताएं, तो अगर मध्यकाल का एक टाइम देखोगे ना, तो उस समय पे धार्मिक आधार पर एक धर्म को बहुत ज्यादा जोर शोर से आगे बढ़ाया जा रहा था, नए नए धर्म का पंथ का उदय हो रहा था, ठीक है, जिसका प्रचार प्रसार के लिए अलग अलग लोग जुड़ रहे थे, अलग अलग पंथों से जुड़ रहे थे। तो किस प्रकार से इनकी मुख्य विशेषता रही, किस प्रकार से ग्रो किया, ये एक टॉपिक रहता है। इसके अंदर में एक टॉपिक और आता है, राज्य व्यवस्था पर धर्म का प्रभाव, ठीक है, जो राज्य है, ठीक है, राज्य है और राज्य व्यवस्था के ऊपर में धर्म का प्रभाव किस प्रकार से है, ये भी एक टॉपिक इसके अंदर में आ जाता है, राज्य व्यवस्था के ऊपर में धर्म का प्रभाव, ठीक है। राज्य को चलाने के लिए पूरी प्रशासन व्यवस्था है, एक नियम कानून है, एक दायरा है, किस तरीके से राज्य को सर्कुलेट किया जाता है, चलाया जाता है, कंट्रोल किया जाता है, तो उसके ऊपर में धर्म का प्रभाव कैसे पड़ा, ठीक है। आपने M H I zero two के अंदर में फर्स्ट ईयर के अंदर में पढ़ा होगा पुनः जागरण के बारे में, ज्ञान उदय के बारे में, जहां पे मैंने आपको बताया था कि किस तरह से धार्मिक जो था ना वो इतनी शक्तिशाली हो चुके थे, जो पॉप व्यवस्था था, ठीक है, क्रिश्चियन ईसाई धर्म की जो व्यवस्था थी वो पूरे राज्य के ऊपर में हावी हो रहा था। धीरे धीरे उसके बाद में ज्ञान उदय हुआ, ठीक है, पुनः जागरण का दौर शुरू हुआ, जिसके बाद धर्म की जो सत्ता थी उसको हटाने की कोशिश की गई, उसको दबाने की कोशिश की गई, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो राज्य व्यवस्था के ऊपर में धर्म किस तरह से हावी होता है, किस तरह से उसका चलता है, उसका प्रभाव किस तरह से रहता है, ये भी एक टॉपिक बनकर आ जाता है, ठीक है। चैप्टर नंबर सिक्सटीन जहां पे हम बात करते हैं ग्राम समुदाय के बारे में, ठीक है। यहाँ पे टोटल देखोगे तो एक तो नॉर्मल टॉपिक यही रहता है ग्राम समुदाय का कि ग्राम समुदाय है क्या, पर अगर ग्राम समुदाय मतलब किस तरह से गांव के अंदर में एक व्यवस्था है, किस तरह से चीजें चलती हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन रहता है। ग्राम समुदाय के अंदर में अलग अलग लोग हैं, अलग अलग कार्य हैं लोगों के, और लोगों के कार्य के अनुसार से सब चीजें बटी हुई हैं, ठीक है। अगर कोई लकड़ का कार्य कर रहा है तो बढ़ई है, कोई लोहे का काम कर रहा है तो लोहार है, ठीक है। तो एक ग्राम समुदाय के अंदर में किस तरह की व्यवस्था है, बलू मतलब अलग अलग चीजें किस तरह से जुड़ी हुई हैं, उसको आप यहाँ पे डिफाइन करोगे, ठीक है। अलग अलग लोगों के कार्य। इसके अंदर में एक टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन और बनकर आता है इसी चैप्टर के अंदर में, जजमानी व्यवस्था का, कि जजमानी व्यवस्था है क्या, ठीक है। जजमानी, जजमानी व्यवस्था होता क्या है, ये एक टॉपिक बनकर आता है टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के लिए। अब जजमानी होता क्या है, तो आपके घर में कोई ब्राह्मण पंडित आते होंगे तो बोलते होंगे जजमान इतने रुपए यहाँ रखिए, पूजा पाठ करवाते हैं तो, ठीक है। तो उस ब्राह्मण के लिए आप क्या हुए, जजमान हुए। तो उस जजमानी व्यवस्था के अंतर्गत क्या होता है कि ब्राह्मण किस तरह से जजमान बनाते थे लोगों को, किस तरह से उनके पूजा पाठ करते थे। तो जजमानी व्यवस्था है क्या, वो आपको बताना है। टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये टॉपिक, ठीक है। कई बार देखा जाता है एग्जाम के अंदर में पूछते हुए।
चैप्टर नंबर सेवनटीन जहां पे हम बात करते हैं ग्रामीण समाज के बारे में, उत्तर भारत के ग्रामीण समाज किस प्रकार के थे, ठीक है, इसके बारे में। यहाँ पे टोटल तीन से चार टॉपिक आता है जो इंपॉर्टेंट टॉपिक रहते हैं। कुछ टॉपिक मैं यहाँ पे आपको बताऊं तो फर्स्ट टॉपिक आपका आ जाता है मध्यकाल में जनजातीय समाज के किसानीकरण के बारे में, ठीक है, कि जो मध्यकाल के अंदर में जो जनजातीय समाज था उसके अंदर में किसानीकरण व्यवस्था किस प्रकार से हुआ, किसानों का क्या इंपॉर्टेंट रोल रहा, किस तरह से विकास हुआ, किस तरह से लोग किसानी की ओर बढ़ने लगे, ठीक है, ये आ जाता है। समाज के अंदर में किसान किस तरह से डिवाइडेड थे, क्या अलग अलग रोल था, वो आपको यहाँ पे बताना होता है। यहाँ पे अगला टॉपिक आपको देखने के लिए मिलता है मध्ययुगीन भारतीय समाज के स्वरूप के बारे में। जो मिडाइवल सोसाइटी था वहाँ पे भारतीय समाज का स्वरूप किस प्रकार का था, ये एक टॉपिक रह जाता है, ठीक है। इसके अंदर में तीसरा जो टॉपिक आपको देखने के लिए मिलता है मध्यकालीन समाज के अंदर में व्यापारिक वर्गों की स्थिति के बारे में। जो व्यापारिक वर्ग था मध्यकालीन समाज के अंदर में उसकी स्थिति किस प्रकार की थी, किस तरीके से वो ग्रो कर रहा था, ये एक टॉपिक रहता है। इसके अंदर में कुछ टॉपिक और भी बनकर आते हैं। अगर मैं कुछ टॉपिक के बारे में और बताऊं तो ग्रामीण स्तरीकरण के बारे में, ठीक है, गांव के अंदर में स्तरीकरण किस तरीके से लोगों को बांटा गया, कि इसका कार्य ये है, इसका कार्य ये है, किस तरह से एक स्टैंडर्ड डिवाइड किया गया, स्तरीकरण के अंदर में कैसे डिवाइड किया गया, उसको रिलेटेड एक क्वेश्चन बनकर आ जाता है। एक क्वेश्चन ये भी रहता है कि मध्ययुगीन समाज के अंदर में समाज का जो स्वरूप था, भारतीय समाज का, ठीक है, भारत के अंदर में रहने वाले समाज का स्वरूप किस प्रकार का था, ये भी एक टॉपिक बनकर आता है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो टोटल पांच से छह टॉपिक इस पूरे बुक के अंदर में देखने के लिए मिल जाता है। पर मेनली अगर मैं बात करूं कि कौन सा टॉपिक आपको पढ़ना चाहिए, तो ये तो तीन टॉपिक मैंने बताया ना, तीनों टॉपिक को आप स्टडी करके लेके चलो, एक ना एक टॉपिक आपके एग्जाम में बनकर आएगा ही आएगा, ठीक है, इस तरह से रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर एटीन, जहां पे हम बात करते हैं ग्रामीण समाज प्रायद्वीपीय भारत के बारे में। अब देखो ग्रामीण समाज उत्तर भारत, उत्तर भारत मतलब ऊपर वाला हिस्सा जाता है भारत का, जो इधर वाला हिस्सा है ना, कश्मीर और इधर के साइड का, तो ये उत्तर भारत वाला हिस्सा। जब हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत, तो प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में ये वाला हिस्सा आ जाता है, नीचे वाला, दक्षिण वाला, ठीक है। तो दक्षिण भारत के अंदर में किस तरह से चीजें थी ग्रामीण समाज के अंदर में प्रायद्वीपीय भारत का, तो यहाँ पे आता है टॉपिक आपका बनकर बलूतेदार व्यवस्था को लेकर कि बलूतेदार व्यवस्था है क्या भैया, बलूतेदार व्यवस्था किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन बनकर आता है। साथ ही साथ यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है कि जो ग्रामीण समाज का जो दक्कन समाज था ना, ग्रामीण दक्कन समाज के बारे में, दक्कन के समाज व्यवस्था किस प्रकार था, ग्रामीण समाज व्यवस्था किस प्रकार की थी, बलूतेदार संगठन किस प्रकार के थे, बलूतेदार व्यवस्था किस प्रकार की थी, इस तरह के क्वेश्चन बनकर आता है। एक इसके अंदर में टॉपिक ये भी बनकर आता है कि सातवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी के अंदर में दक्षिण भारत के ग्रामीण समाज का ढांचा किस प्रकार का था और प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में ग्रामीण समाज का निर्माण किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन बनकर आता है। ग्रामीण समाज के स्वरूप के बारे में बनकर आता है। तो यहाँ पे नॉर्मली ये रहता है ना कि गांव के कौन कौन से काम के आधार पर, मतलब काम के आधार पर किस तरह से लोगों को बांटा गया, गांव को किस तरह से बांटा गया काम के आधार पर, लोगों को किस तरह से बांटा गया, ठीक है। अगर मान लो एक गांव के अंदर में बीस घर है जो लोहे का काम करते हैं तो लोहार बस्ती उसे बोल देते हैं, ठीक है। कोई मान लो कोई आ, किसी लकड़ का काम करते हैं तो बढ़ई बस्ती बोल देते हैं। तो किस तरह से काम के आधार पर गांव का बांटा गया, किस तरह से समाज का निर्माण हुआ, ग्रामीण समाज की स्थिति किस प्रकार की रही, ये आपको यहाँ पे बताना होता है। चैप्टर नंबर एटीन।
ठीक है, अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 19, जहां पे हम बात करते हैं पश्चिम भारत के, पश्चिम भारत के अंदर में वंश और राज्य व्यवस्था के बारे में। ठीक है, जो राज्य व्यवस्था था पश्चिम भारत के उसके बारे में बात करते हैं। ठीक है, वंश और राज्य व्यवस्था के बारे में यहाँ पे एक टॉपिक बनकर आता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रारंभिक मध्यकाल में राजपूतों की सामाजिक संरचना के बारे में। भैया मैं भी राजपूत हूं, तो राजपूतों की सामाजिक संरचना किस प्रकार की थी। जब हम यहाँ पे पश्चिम भारत की बात कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे आ जाता है आपका राजस्थान के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है, हरियाणा के बारे में बात कर रहे हैं, पंजाब के बारे में बात कर रहे हैं, राजस्थान, बिहार, मतलब ये पुराना पश्चिम भारत के अंदर में आता है। ठीक है, नॉर्मली राजस्थान के अंदर में मेन जो राजपूतों का गढ़ था ना, राजस्थान माना जाता था, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उन सब जगहों पे राजपूतों का पूरा गढ़ था। तो किस तरीके से राजपूतों का, ठीक है, जो पूरा सामाजिक संरचना था वो आपको यहाँ पे बताना होता है। ठीक है, राजपूतों के सामाजिक संरचनाओं के बारे में ये आपको यहाँ पे डिफाइन करना होता है। ठीक है, चैप्टर नंबर ट्वेंटी, उत्तर भारत के सामाजिक जो वर्ग हैं उसका उदय किस प्रकार से हुआ, ये रहता है। इस वाले चैप्टर के अंदर में दो टॉपिक बनकर आते हैं। पहला टॉपिक यही रहता है कि मध्यकाल के दौरान में शहरी कुलीन वर्गों की स्थिति किस प्रकार की थी। ठीक है, मध्यकाल के दौरान जो शहरी कुलीन वर्ग थे ना, ठीक है, जो यहाँ पे एलिट वर्ग था, एलिट क्लास, उसकी उदय किस प्रकार से हुआ, इसकी स्थिति किस प्रकार की थी, ये क्वेश्चन बनकर आता है। और साथ ही साथ एक क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि मध्यकाल के अंदर में महिलाओं की स्थिति कौन सी कैसी थी, ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है। कहीं पर भी अगर आपको महिलाओं से रिलेटेड टॉपिक मिलता है कि महिलाओं की स्थिति क्या थी, महिलाओं की भागीदारी किस प्रकार की थी, ठीक है, तो वो टॉपिक इंपॉर्टेंट समझकर आप उसको स्टडी जरूर कीजिए, क्योंकि कई बार टॉपिक महिलाओं से रिलेटेड पूछा जाता है एग्जाम के अंदर में। तो आपको ये बताना है कि मध्यकाल के अंदर में महिलाओं की स्थिति किस प्रकार की थी। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन ये भी आता है कि गुलामी प्रथा क्या है, मनसबदारी व्यवस्था क्या है, मनसबदारी प्रथा क्या है, ये भी टॉपिक इस वाले चैप्टर के अंदर में आपको देखने के लिए मिल जाता है, क्योंकि उत्तर भारत के अंदर में ही गुलामी प्रथा का दौर शुरू होता है। ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पे आपको मनसबदार व्यवस्था का भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे दोनों चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चैप्टर नंबर 21 जहां पे हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत में बदलता हुआ सामाजिक ढांचे के बारे में। ठीक है, जो प्रायद्वीपीय भारत है उसके अंदर में किस प्रकार से जो सामाजिक ढांचा है वो उसके अंदर में बदलाव हुआ, ये आपका क्वेश्चन बनकर आता है। प्रायद्वीपीय भारत मतलब क्या, दक्षिण भारत का हिस्से की बात कर रहे हैं, उसके सामाजिक ढांचों में क्या बदलाव हुआ। तो यहाँ पे दो टॉपिक इंपॉर्टेंट रहते हैं। पहला टॉपिक आपका ये रहता है कि मध्यकाल के प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में बदलते हुए सामाजिक ढांचे। ठीक है, जो मध्यकाल का टाइम पीरियड था उसके अंदर में किस तरह से सामाजिक ढांचों में परिवर्तन हो रहा था, और दक्खन के सूफीवाद, ठीक है, दक्खन के सूफीवाद और सूफीवाद राजनीतिक और सामाजिक भूमिका क्या थी, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है आपका। ठीक है, दो टॉपिक यहाँ पे इंपॉर्टेंट आ जाते हैं। पहला तो मध्यकाल के प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में सामाजिक संरचनाओं में किस तरह से बदलाव हुआ कि ठीक है, वो बताना होता है। अब देखो मध्यकाल के अगर आप भारत के बदलते हुए सामाजिक ढांचों की बात करोगे तो अलग अलग यहाँ पर राजवंशों का उदय देखा जा रहा था। ठीक है, अलग दौर शुरू हो चुका था, किस तरह से व्यापार व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, धार्मिक आधार पर, सामाजिक आधार पर परिवर्तन हो रहा था, ये आपको यहाँ पर डिफाइन करना है।
और यहाँ पे दक्कन के अंदर में जो सूफीवाद था, सूफीवाद का क्या रोल था समाज के अंदर में, ठीक है, सामाजिक भूमिका के अंदर में, राजनीतिक भूमिका के अंदर में उनका क्या प्रभाव पड़ रहा था, ये चीजें भी यहाँ पे आ जाती हैं। ये पूरा ऐसा दौर था जहां पे राजनीति के अंदर में परिवर्तन सूफीवाद के आधार पर किया जाता था। जो सूफी संत हुआ करते थे ना, अगर किसी को सपोर्ट कर दिया उन्होंने कि ये व्यक्ति सुटेबल है, तो सत्ता में परिवर्तन देखने के लिए मिल जाता था, ठीक है। किंग मेकर के तौर पे सूफीवाद को माना जाता था। सूफीवाद के अंदर में जो सूफी संत हुआ करते थे वो किंग मेकर का रोल प्ले करते थे, किसको किस सत्ता पे बैठाना है। अगर वो किसी को सपोर्ट कर रहे हैं, अगर कोई राजा नहीं है, किसी जगह पे कोई किंग नहीं है, तो सूफियों को ही यहाँ पे संत माना जाता था, उनके ही, उनके जो भी फरमान होते थे ना उसको कानून माना जाता था और उसके आधार पर ही फैसला किया जाता था। और सूफी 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 संतों को ना यहाँ पे जजों का वो दिया गया था, अधिकार दिया गया था कि वो जो फैसला करेंगे ना सर्वमान्य है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का पावर उस उनके पास में दी जाती थी। इस तरीके से क्या व्यवस्था के अंदर में परिवर्तन आया, जो मध्यकालीन दौर है ना, ये इंपॉर्टेंट आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 22, जहां पे हम बात करते हैं सामाजिक आर्थिक आंदोलन के बारे में। अब देखो एक ऐसा दौर शुरू हो चुका था जहां पे समाज के अंदर में आंदोलन के काल आंदोलन किए जा रहे थे, ठीक है, अलग अलग तरह के आंदोलन थे समाज के अंदर में, ठीक है। तो किस तरह से सामाजिक आर्थिक आंदोलन समाज के अंदर में क्या बदलाव हो रहा था, ठीक है, ये आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे एक टॉपिक आपका ये आता है कि सामाजिक सामाजिक धार्मिक आंदोलन भारत के अंदर में, ठीक है, एक ऐसा टाइम पीरियड जब सूफी संत का उदय हुआ, अलग अलग धर्मों का उदय हो रखा था, तो उस समय पे किस प्रकार के सामाजिक धार्मिक आंदोलन चल रहे थे भारत के अंदर में, किस तरह से नए पंथों का उदय हो रहा था, धर्म का उदय हो रहा था, किस तरह से लोगों के बीच में प्रसार प्रसार किया जा रहा था, किस तरह से धर्म के अंदर में परिवर्तन कराया जा रहा था, तो इसको आपको यहाँ पे बताना होता है, ठीक है। इसी के अंदर में एक टॉपिक आपका बनकर आता है कि नौवीं शताब्दी से चौदहवीं शताब्दी पर, ठीक है, भक्ति पर आधारित सामाजिक और धार्मिक आंदोलन का प्रादुर्भाव किस प्रकार से हुआ। अब देखो जो ये पूरा जो टाइम पीरियड है ना, सूफी संतों का टाइम पीरियड देखा गया, जहां पे अरब से आए हुए जो सूफी संत थे वो इस्लाम के प्रचार प्रसार में जुट गए, ठीक है। सेम टाइम पर थोड़े टाइम के बाद आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा जो ईसाई मिशनरी थे वो भी अपने प्रचार प्रसार में जुट जाते हैं। तो किस तरीके से भारत के अंदर में धर्म का उथल पुथल देखने के लिए मिल जाता है, लोगों का झुकाव किस तरह से सूफी संतों की ओर होता है, सूफी संतों का किस तरह से राजनीतिक पकड़ मजबूत होता है, समाज के अंदर में किस तरह से पकड़ मजबूत होता चला जाता है, ये आपको यहाँ पे डिफाइन करना रहता है। और संगम साहित्य के अंदर में भक्ति का विकास किस प्रकार से हुआ, क्या हमें पता चलता है संगम साहित्य के आधार पर, ये आपको बताना रहता है। तो यहाँ पे जो टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट रहेगा ना, ये वाला टॉपिक और पहला दूसरा दो टॉपिक आपका यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेके चलेगा। दक्कन के अंदर में सूफीवादों का जो रोल है, ये वाला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आया है पीछे भी और आने के चांसेस अभी भी रहेंगे, तो इसको भी आपको स्टडी करना है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक बार मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, और स्ट्रेटेजी आपको अगर मैं बताऊं आप नॉर्मल की एग्जाम की तैयारी कैसे कर सकते हो, तो इस समय बुक का अगर मैं बात करूं कि कौन सी बुक से स्टडी करना चाहिए, तो IGNOU की बुक कभी प्रेफर मत करो अभी लास्ट टाइम पीरियड के लिए, क्योंकि IGNOU की बुक तो बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी, मतलब आप यूपीएससी की भी तैयारी करोगे ना तो IGNOU की बुक से बेस्ट बुक नहीं है।
बट लास्ट टाइम पीरियड में बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाती है, आप उतना टाइम निकाल कर नहीं स्टडी कर पाओगे। तो इस समय प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक ले सकते हो, गुली बाबा नीरज जैसे पब्लिकेशन हैं उनकी बुक खरीद सकते हो, या फिर आपको कोई और बुक नजर आ रही है तो उसकी बुक से स्टडी कर सकते हो। इवन तो उनसे भी बेटर क्या है कि आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करो, दस साल के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करो, IGNOU में फ्री में मिल जाएंगे। वहां से डाउनलोड करने के बाद उन क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना स्टार्ट करो। जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करोगे आपका बेनिफिट क्या रहेगा कि आपका आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस होती चली जाएगी, आंसर किस तरीके से लिखा जाता है इसका प्रैक्टिस होता चला जाएगा, जिससे आप एक अच्छा आंसर लिख पाओगे। ठीक है, टाइम मैनेजमेंट करना सीख पाओगे, क्योंकि तीन घंटे के अंदर में आपको टोटल सौ नंबर के लिए तैयारी करना है, सौ नंबर के लिए पेपर लिखना है। ठीक है, और तीन घंटे के अंदर में किस तरीके से किस क्वेश्चन पे कितना टाइम देना है ये भी एक इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है, नॉर्मली क्या होता है कि जो स्टार्टिंग के फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन होते हैं ना उसमें हमेशा ज़्यादा टाइम लगता है, तो हमें कौन से क्वेश्चन को पहले और दूसरे नंबर पे करना है ये हमें देखना होता है। सेकंड थर्ड फोर्थ नंबर पे कौन सा करना है ये हमें देखना होता है। ये एक इंपॉर्टेंट डिसीजन रहता है। अगर आपने गलत डिसीजन लेकर चले पहले और दूसरे क्वेश्चन के लिए तब आपका पूरा टाइम खराब हो जाता है और आप क्वेश्चन अच्छे से नहीं लिख पाते हो। तो किस तरीके से क्या सिलेक्शन होना चाहिए ये भी एक इंपॉर्टेंट रहता है आंसर राइटिंग के अंदर। ठीक है, और जब आप आंसर लिख रहे हो तो किस तरह से वर्ड लिमिट फॉलो करनी है, क्योंकि MA History के अंदर में वर्ड लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट है। MA History की बात नहीं करूँ तो मैं किसी भी कोर्स को आप कर रहे हो ना, कहीं से भी कर रहे हो, तो वर्ड लिमिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, कई बार ऐसी अगर फालतू का ज्ञान देना हो ना तो आप कुछ भी लिख के आ सकते हो, पर प्रॉपर एक लिमिट वर्ड के अंदर में जो पूछा जा रहा है उसका आंसर देकर आना एक वर्ड लिमिट के अंदर में, एक दायरे के अंदर में, सीमित मात्रा के अंदर में वो डिफिकल्ट कर देता है। ठीक है, और दूसरी चीज ये भी होता है जब आप बाउंडेड हो कि 500 वर्ड के अंदर में ही लिखना है, तब आप उसके लिए आप 1000 वर्ड 1500 वर्ड पढ़कर जाओगे ना, सही तरीके से तैयारी करके जाओगे जब 1500 वर्ड का, तब जाकर आप 1000 वर्ड 500 वर्ड के अंदर में सही तरीके से सही पॉइंट्स को वैलिड पॉइंट्स के साथ में आंसर लिख के आ पाओगे। ठीक है, आपको हमेशा पैरा पॉइंट का यूज करना है। आप ये मत करिए कि एक एक पॉइंट बना रहे हो और एक एक लाइन के अंदर में खत्म करो। पैरा पॉइंट बनाओ, एक पॉइंट लिखो, उसको चार से पांच सात लाइन के अंदर में एक्सप्रेस करो। अगर आपके पास में कोई डायग्राम है, डायग्राम आपके माइंड में किसी चीज को लेकर, जैसे अब यहाँ पे हम बात करें प्रायद्वीपीय भारत के बारे में, तो प्रायद्वीपीय भारत नीचे वाला हिस्सा होता है, तो यहाँ पे मैंने ऐसा डायग्राम बनाकर दिखाया। तो इस तरह का अगर आपके माइंड में डायग्राम है, मेरा जैसा मत बनाना, मेरे जैसे बनाओगे ना तो टीचर चेक भी नहीं करेगा। एक प्रॉपर एक डायग्राम आपके माइंड में, तो वो यहाँ पे आप उसका यूज कर सकते हो। डायग्राम से भी एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। ठीक है, जो चेक करने वाला जो प्रोफेसर होता है, टीचर होता है, वो देखता है कि उसको लगता है कि हाँ बच्चा पढ़कर आया, भले ही आप एक दिन पहले ही पढ़कर आए हो। ठीक है, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट The E Nub के ऊपर में जाइए, वहाँ पे आपको बथेरे वीडियो मिल जाएंगे MA History की। ऑलमोस्ट 500 से ज़्यादा वीडियोज MA History की डाली गई हैं The E Nub के ऊपर में पिछले कुछ सालों के अंदर में। आप वो सारी वीडियो आपके लिए यूजफुल है। आप ये मत देखिए कि ये पुरानी वीडियो है नई वीडियो, सारी वीडियो यूजफुल है। आप सभी वीडियो को देखिए, टाइम निकाल कर देखिए, जिससे आपके नंबर कंफर्म है कि अच्छे नंबर बनेंगे और आप अच्छे से एग्जाम लिख कर आ पाओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चैप्टर नंबर 23 जहां पे हम बात करते हैं अठारहवीं शताब्दी के समाज और संक्रमण काल के बारे में, किस तरीके से यहाँ से समाज के अंदर में संक्रमण फैला। संक्रमण मतलब कोई बीमारी की बात नहीं कर रहे हैं हम कि बीमारी फैल गई, ठीक है। अठारहवीं शताब्दी का कहने का मतलब क्या है, एक संक्रमण काल के तौर पे देखा जाता है। इसके अंदर में समाज के अंदर में सुख समृद्धि और विकास किस प्रकार से देखा गया। देखो अठारहवीं शताब्दी मतलब तकनीकी विकास का दौर था, जहां पे विश्व के अंदर में तकनीकी विकास की जा रही थी, ठीक है। नई नई कंपनियां, नई नई तकनीक का विकास हो रहा था, विज्ञान के आधार पर विकास हो रहा था। तो उस विकास के कारण से समाज के अंदर में सुख और समृद्धि का काल के तौर पे अठारहवीं शताब्दी को माना जाता है। औद्योगिकरण का विकास, ठीक है, जो औद्योगिक क्रांतिकारी जो विकास था वो भी आपको अठारहवीं शताब्दी के अंदर में देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। जो इंडस्ट्रीज थे वो बढ़ रहे थे, भौगोलिक तौर पे, आर्थिक तौर पर, सामाजिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर विकास आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो क्या इंपैक्ट पड़ा समाज के अंदर में, किस तरीके से इसका विकास सुख और समृद्धि की शताब्दी के तौर पर दिखाया जाता है, ये आपको डिफाइन करना होता है। देखो अलग अलग पर्सन के लिए, अलग अलग समाज के लिए सुख समृद्धि का काल अलग अलग डेफिनेशन हो सकता है, बट यहाँ पे आपको पढ़ना और बताना है कि भारत के अंदर में किस तरह से चीजें रहती हैं, ठीक है। चैप्टर नंबर 24 जहां पे हम बात करते हैं भारतीय समाज की संरचना के बारे में। यहाँ पे जो भारतीय समाज की संरचना के विषय में जो राष्ट्रवादियों और समाज के सुधारकों की धारणा क्या है, एक आइडियोलॉजी क्या है, ये आपको बताना होता है। देखो अलग अलग व्यक्ति का अलग अलग टॉपिक को लेकर एक अलग अलग आइडियोलॉजी होता है, ठीक है। सबकी विचारधाराएं सेम नहीं रहती हैं। जो राष्ट्रवाद के जो समर्थक लोग थे, जिनकी राष्ट्रवादी विचारधारा थी, वो अपने राष्ट्र को सर्वोपरि मानते थे। समाज सुधारक थे तो उनको समाज के अंदर में क्या परिवर्तन हो सकता है, समाज के अंदर में क्या सुधार हो सकता है, उसको लेकर जो उनकी विचारधारा थी वो अपनी विचारधारा को सर्वोपरि मान के चलते थे, ठीक है। तो यहाँ पर राष्ट्रवादियों का क्या विचारधारा थी, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। समाज के अंदर में सामाजिक धार्मिक आंदोलन की अवधारणा किस प्रकार से है, समाज के अंदर में जो कुरीतियां थी उसको दूर करने के लिए किस तरह से समाज सुधार आंदोलन चलाए जाने लगे भारत के अंदर में, राष्ट्रवादियों के थ्रू समाज को, राष्ट्र को, अपने राष्ट्र को सर्वोपरि किस तरीके से रखा गया, ठीक है। समाज के अंदर में इसका इंपैक्ट क्या पड़ा राष्ट्रवादियों की विचारधारा का, समाज सुधारकों के विचारधारा का, ये दोनों चीजें आपको यहाँ पे बतानी होती, ठीक है। समझ में आता है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 25। चैप्टर नंबर 25 के अंदर में हम बात करते हैं नए ऐतिहासिक संदर्भ में जातियों के अध्ययन के बारे में। देखो इस वाले बुक के अंदर में ना वर्ण जाति से रिलेटेड बहुत सारे चैप्टर्स हैं, तो आपको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ के जाना है, अच्छे तरीके से पढ़ के जाना है, जिससे आप अच्छे से आंसर लिख के आ पाओ। जातियों का अध्ययन किस प्रकार से किया जाता है, अध्ययन कैसे हम कर सकते हैं, ठीक है। जातियों के संदर्भ में क्या विचारधारा है लोगों का, ऐतिहासिक संदर्भ में जातियों को क्या मानना है, ये क्वेश्चन बनकर आता है आपका चैप्टर नंबर 25 के अंदर में, तो इसको आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। चैप्टर नंबर 25 के अंदर में एक क्वेश्चन ये भी रहता है कि जाति उपनिवेशवाद का आविष्कार किस प्रकार से हुआ। <coughs> उपनिवेशवाद मतलब उपनिवेशवाद मतलब क्या, जब हम ईस्ट इंडिया कंपनी के गुलाम थे, जब हमारा गुलामी का दौर चल रहा था, तो जातीय व्यवस्था का किस प्रकार से फायदा उठाया गया, किस तरीके से जाति व्यवस्था के अंदर में बांटा गया और किस तरीके से एक जातीय व्यवस्था का आविष्कार करके हमें लंबे समय तक गुलाम बना के रखा गया, ये भी चीज यहाँ पे देखा जाता है। भारत के अंदर में हम पहले से ही वर्ण में बटे हुए थे, उसके बाद यहाँ पे जाति व्यवस्था का शुरुआत हो जाता है। और जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी थे वो समझ चुके थे कि भारत को लंबे समय तक तो गुलाम बनाए रखने के लिए किस तरीके से हम इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है, जाति व्यवस्था पे किस तरीके से उन्होंने पूरा उसको किया, वो चीजें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर 26 जहां पे हम बात करते हैं ग्रामीण शहरी गतिशीलता के स्वरूप के बारे में, समुद्र और प्रवसन के बारे में। अब देखो यहाँ पे ना प्रवसन कह लो या विस्थापन कह लो, किस तरह से इतिहास लेखन के अंदर में आपको ये देखने को मिलता है कि एक जगह से लोग दूसरी जगह विस्थापित हुए, ये आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। देखिए यहाँ पे आप देखोगे प्रवसन के बारे में तो लोग एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होते चले गए। अरब के लोग आए भारत के अंदर में, भले ही लूटपाट के लिए आए हों, चोरी चमारी के लिए आए हों, अरब के लोग कभी भी शांति स्थापित करने के लिए नहीं आए कि हम शांति स्थापित करने जा रहे हैं। जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग आए व्यापार करने के लिए, बाद में उन्होंने गुलाम बना लिया, ठीक है। गुलाम बनने में भी कुछ ऐसे लोगों का हाथ था जो धोखेबाज थे, जिसके कारण से गुलाम बने, ठीक है। अगर आप देखोगे थोड़ा सा स्टडी पढ़ोगे, स्टडी करोगे तो एक आम भारतीय होने के नाते आपको समझ में आएगा कि कुछ लोगों के कारण से, कुछ ऐसे लोग जो हमारे समाज के लिए हानिकारक थे, जिनके कारण से हमें 200 सालों तक गुलाम बन के रहना पड़ा, ठीक है। तो यहाँ पे किस तरह से प्रवसन के विस्थापन, प्रवसन जो भारतीय इतिहास के अंदर में देखने को मिलता है वो आपको बताना है। अरब के लोग भारत के अंदर में आए तो वो भी एक विस्थापन का ही दौर था कि वहां से भारत के अंदर में विस्थापित हुए, किस तरीके से उसका प्रचार प्रसार और राज्य स्थापित किया गया, ठीक है, लूटपाट किस प्रकार से की गई, ठीक है, प्रवसन का इतिहास क्या है, इतिहास लेखन के अंदर में क्या इंपॉर्टेंट रोल है, ये सारा कुछ यहाँ पे आपको बताना होता है, ठीक है। चैप्टर नंबर 27 जहां पे हम बात करते हैं शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर में सामाजिक संरचनाओं के बारे में। शहर और ग्राम के अंदर में सामाजिक संरचनाएं किस प्रकार की हैं, ये टॉपिक आपका रहता है। इसके अंदर में क्वेश्चन बनकर आता है उपनिवेशवाद के ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर में वर्ग संरचनाओं के ऊपर में प्रभाव। जो उपनिवेशवाद का ग्रामीण क्षेत्र था वहां पर वर्ग संरचनाओं के ऊपर में प्रभाव किस तरह से पड़ रहा था, ये आपको बताना होता है इस चैप्टर के अंदर में, ठीक है। चैप्टर कुछ खास नहीं है, यहाँ पर नॉर्मल क्वेश्चन रहता है कि उपनिवेशवाद के टाइम पीरियड के अंदर में, अब देखो शहरों के ऊपर में अलग इंपैक्ट पड़ता है। आज के समय में कोई गवर्नमेंट कोई भी रूल रेगुलेशन लेकर आती है तो यहाँ पे जो शहर के अंदर में रूल रेगुलेशन का जो इंपैक्ट है वो अलग है, ठीक है। ट्रैफिक नियम दिल्ली के अंदर में जो निभाए जाते हैं वो अलग तरीके से फॉलो अप किए जाते हैं। अगर आप वही बिहार चले जाते हो ग्रामीण क्षेत्र के अंदर में, तो वहाँ पे ट्रैफिक नियम प्रॉपर तरीके से अलग हो जाते हैं, मानने वाले मनमाने वाले दोनों अलग हो जाते हैं। वहाँ पे जाके काफी हद तक आपको परिवर्तन देखने के लिए मिल जाता है, लोगों के अंदर में भी और मनवाने वाले लोगों के अंदर में जो उस नियम कानून को फॉलो अप करवाने वाले हैं। तो उस संरचना के अंदर में उपनिवेशवाद टाइम पीरियड के अंदर में ग्रामीण क्षेत्र के अंदर में क्या प्रभाव था, किस तरह से ग्रामीण संरचनाओं के अंदर में हमें चीजें चेंज देखने के लिए मिलती हैं वर्ग संरचनाओं के अंदर में, वो आपको बताना है, ठीक है। चैप्टर नंबर 28 जहां पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक वन नीतियों के बारे में, इंपॉर्टेंट चैप्टर है भैया, आपराधिक जनजातियों के बारे में इंपॉर्टेंट चैप्टर, दो टॉपिक दोनों इंपॉर्टेंट। ऐसे तो टॉपिक इसके अंदर में कई सारे हैं बट दो टॉपिक मान के चलो दोनों इंपॉर्टेंट है। पहला टॉपिक आपका आता है वन औपनिवेशिक वन नीति और देसी समुदायों पर प्रभाव। देखो एक तो क्वेश्चन सिंपल सा बनकर ये आ जाता है कि औपनिवेशिक वन नीति है क्या, उपनिवेशिक वन नीति का मतलब क्या कि ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा में जो ब्रिटिश सरकार थी उसके द्वारा में किस प्रकार का वन नीति लाया गया था, जंगल नीति किस प्रकार से लाया था, जंगल नीति, वन नीति, फॉरेस्ट नीति, ठीक है, कुछ भी आप कह सकते हो, फॉरेस्ट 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 पॉलिसी, आप कुछ भी बोल सकते हो। तो वन नीति किस प्रकार की थी ये आपको डिफाइन करना होता है। क्वेश्चन सिंपल सा ये आ जाता है। कई बार क्वेश्चन ये बनकर आता है कि औपनिवेशिक वन नीति का देशीय समुदाय पर क्या प्रभाव पड़ा। देसी समुदाय मतलब आम जनता जो लोग थी वहां पे, देश उस ग्रामीण क्षेत्र के अंदर में या उस क्षेत्र के अंदर में रहने वाले लोग थे, उसके ऊपर में क्या इंपैक्ट पड़ा। अब देखो अंग्रेजी सरकार वन नीति लेकर आई ना, तो उसमें ऐसा नहीं था कि लोगों की भलाई के लिए लेकर आई, जिससे लोगों का मतलब ना जो रहन सहन, आर्थिक प्रभाव, सामाजिक प्रभाव उसके अंदर में परिवर्तन देखने के लिए मिलेगा। ऐसा नहीं था कि वो लोगों की भलाई चाहते थे, वो अपने फायदे के लिए लेकर आए। उनको ये समझ में आ गया, उस जो दौर था ना, ये टाइम पीरियड था, वो first world war, second world war का दौर था, औद्योगिकरण क्रांति का दौर चल रहा था, तकनीकी विकास का दौर चल रहा था। तो भारत के अंदर में जो वन संपदा थी वो भरपूर मात्रा में उपलब्ध थी, उसका वो किसी ना किसी तरह से फायदा उठाना चाहते थे, भैया कि यहाँ से सारा झोली में भर के लेके चल दो, भारत को कंगाल कर दो। तो इस तरीके की आइडियोलॉजी थी। तो वहां पे उनके लिए एक वन नीति बनाई, जो, जो जंगल में रहने वाले लोग थे उस चीज का उपयोग नहीं कर सकते, तो उनके अधिकारों को छीनने की कोशिश की गई और वन नीति के अंतर्गत जंगलों को बांटा गया अलग अलग पार्ट्स के अंदर में। कुछ संरक्षित वन बनाए गए, कुछ ऐसे वन बनाए गए जिसका यूज किया जा सकता था, कुछ पब्लिक जनरल वन बनाए गए। तो अलग अलग तरीके से वनों को बांटा गया। और मेनली इसका रीजन क्या था कि हम ज्यादा से ज्यादा जंगलों को काट सके, यहाँ से जंगल काट कर हम अपने देश में ले जा सके, पेड़ों का ज्यादा से ज्यादा उपयोग कर सके और लोगों के जो अधिकार है ना, जो वहां पे जंगल में रहने वाले लोगों के अधिकारों का हनन कर सके, दबाव बना सके उनके ऊपर में। ये मेन मोटिव के तौर पर हमें देखने के लिए मिल जाता है। देसी समुदाय पर प्रभाव क्या पड़ता है, तो जो वहाँ पे आम जनता थी रहने वाले, जिनकी निर्भरता ही जंगल पे थी, आदिवासी जो लोग थे जो जंगल पे, वनवासी जो लोग थे जंगल पे जिनकी निर्भरता थी, तो उसके ऊपर में डायरेक्टली इंपैक्ट हमें देखने के लिए मिलता है इसका। क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप कंट्रोल करोगे कि जंगल में आप नहीं जा सकते, पर जिस व्यक्ति का निर्भरता ही जंगल पे है, उसका जीवन व्यापन का आधार ही जंगल है, तो वो क्या करेगा, आपस में संघर्ष जैसी स्थिति बनती है, जिसको लेकर उन्नीस सत्रह सौ इकहत्तर के अंदर में एक कानून बनाया जाता है जिसका नाम होता है आपराधिक जनजातीय अधिनियम। इसके अंतर्गत क्या था कि अगर किसी तरह का मुठभेड़ होता है, क्या चीज होता है, तो जंगल के अंदर में आप जा रहे हो, रूल रेगुलेशन को नहीं मान रहे हो, तो आपको आपराधिक अधिनियम के अंतर्गत आपको जेल दिया जाएगा, सजा दिया जाएगा। एक आपराधिक अधिनियम उन्होंने बना दिया था जनजातीय लोगों के लिए, ठीक है। जो लोग जंगल में रहते थे, जंगलों के अंदर में रहे, आपने कई सारी मूवी के अंदर में देखा होगा, मुझे इतना ज्यादा डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, भरमार मूवी है इन सब टॉपिक्स के ऊपर में बनी हुई जनजातीय अधिनियम के बारे में, तो यहाँ पे आप उसको बता सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। अगले चैप्टर अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 29, जहां पे हम बात करते हैं उपनिवेशवाद में महिलाओं की स्थिति के बारे में। देखो यहाँ पे जो टॉपिक है ये वाला इंपॉर्टेंट है। जब भी हम महिलाओं की स्थिति के बारे में बात करते हैं ना, महिलाओं के बारे में बात करते हैं, तो टॉपिक इंपॉर्टेंट अपने आप बन जाता है। इसके अंदर में दो टॉपिक बनकर आते हैं। पहला टॉपिक आपका यही रहता है कि समाज सुधार आंदोलन में महिलाओं का प्रभाव क्या रहा, ठीक है। समाज के अंदर में जो प्रभाव थे, जैसे सती प्रथा जैसी कुरीतियां थी, बाल विवाह, भ्रूण हत्या, ये सीधा ना डायरेक्टली इनडायरेक्टली महिलाओं से कनेक्टेड टॉपिक थी, महिलाओं के ऊपर में इसका इंपैक्ट पड़ रहा था। और समाज सुधार आंदोलन की जब शुरुआत होती है तो सबसे पहले सती प्रथा जैसी जो प्रथाएं थी, ठीक है, उसके ऊपर में रोक लगाई जाती है, जो एक इंप्रूवमेंट का कार्य करती है समाज के अंदर में।
महिला शिक्षा, ज्योतिबाई फूले के बारे में आपने पढ़ा होगा, देखा हो, जाना होगा। ज्योतिबाई ज्योतिबाई ने किस तरह, ज्योतिबाई फूले ने किस तरह से महिलाओं के लिए योगदान दिया, महिला शिक्षा के लिए कार्य किया, इसके बारे में आपको पता चलता है। साथ ही साथ आप देखोगे स्त्री भ्रूण हत्या जो होता था, भ्रूण हत्या जो बच्चों को पेट में मार दिया जाता था, ठीक है, लड़की पैदा होने पे किस तरह से चीजें की रिएक्ट की जाती थी, तो इन सब चीजों के बारे में आपको समझ में आता है और ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनकर आता है आपके इस चैप्टर के अंदर में, ठीक है। तो महिलाओं के ऊपर में क्या प्रभाव पड़ा समाज सुधार का, समाज के अंदर में जो इंप्लीमेंट हो रहे थे ना, सुधार किए जा रहे थे, तो उसके आपको इंपैक्ट को बताना है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे टॉपिक आता है महिलाओं के राजनीतिक भूमिकाओं के बारे में। देखो आपने गांधी जी के बारे में पढ़ा, अब यहाँ पे ना भारत आज उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसके अंदर इसके लिए महिलाओं का एक विशेष योगदान माना जाता है। पर अगर आप देखोगे हिस्ट्री को तो महिलाओं को उतना बढ़ चढ़ कर योगदान नहीं दिया गया हमारे इतिहासकारों के द्वारा, या जो भी हमारी प्रिंट मीडिया होगी या जो भी जिस तरह की व्यवस्था रही होगी राजनीतिक पार्टियों के द्वारा, महिलाओं को प्रॉपर जो योगदान देना चाहिए वो नहीं दिया गया, ठीक है। रीजन इसका ये था। अब रीजन क्या है उसको छोड़ देते हैं, यहाँ पे एक महिलाओं की भूमिका क्या थी उसके बारे में बात करूं तो देखो जो भी गांधी जी के द्वारा आंदोलन किए जा रहे थे, महिलाएं अलग अलग छोर पर अलग अलग तरीके से उस आंदोलन को लीड कर रही थी और महिलाओं का रोल इंपॉर्टेंट था। इसका रीजन देखोगे चलोगे, जैसे असहयोग आंदोलन हुआ, सबने अवज्ञा आंदोलन हुआ, तो महिलाएं जितनी ना जितनी भी वो सहनशील थी, ज्यादा देर तक सह सकती थी, ठीक है। ऐसा नहीं होता था रिएक्ट कर रही है फालतू की चीजों पे। जो पुरुष हुआ करते थे ना वो जल्दी अहिंसा पे उतर जाते थे, जबकि महिलाएं जो थी अहिंसावादी के तौर पे मानी जा रही थी, ठीक है। जहाँ पे वो जो जो भी आंदोलन थे, गांधी जी की जो विचारधारा थी सत्य और अहिंसा, उसमें वो खरी उतरती थी, जिसके कारण से आंदोलन सफल होने के चांसेस बढ़ जाते थे। तो इसके कारण से महिलाओं का ना राजनीतिक भूमिका भी धीरे धीरे बढ़ने लगी, ठीक है। अगर आप देखोगे ना तो ज्योतिबाई फूले और भी बहुत सारे आपको महिलाओं के नाम देखने के लिए मिलेंगे, क्रांतिकारी महिलाओं के नाम देखने के लिए मिलेंगे, जिनका भारतीय समाज के अंदर में, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था के अंदर में एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है। चैप्टर नंबर थर्टी, जहां पे हम बात करते हैं सामाजिक भेदभाव के बारे में, समाज के अंदर में किस तरह का भेदभाव रहा। तो 19वीं शताब्दी के अंदर में भारतीय समाज के अंदर में जो निम्न वर्ग है और महिलाओं की परिस्थिति किस प्रकार की रही। देखो भले ही हम मान के चलते कि हमारी एक आइडियोलॉजी बहुत विकसित आइडियोलॉजी थी, हमारे घर धर्म ग्रंथ के अंदर में महिलाओं की जो महिलाओं को देवी के समान माना जाता था, ठीक है, लक्ष्मी के समान, देवी के समान पूजा किया जाता था, महिलाओं की पूजा की जाती थी। पर कहीं ना कहीं एक ऐसी व्यवस्था आ चुकी थी जहां पे महिलाओं की स्थिति दयनीय हो चुकी थी, ठीक है, कुछ रीजंस के कारण से, समाज की कुरीतियों के कारण से, तो महिलाओं की स्थिति काफी ज्यादा दयनीय हमें देखने के लिए मिल जाती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन यही बनकर आता है कि 19वीं शताब्दी के अंदर में भारतीय समाज के अंदर में जो महिलाओं की स्थिति थी किस प्रकार की थी, महिलाओं के जो समाज के अंदर में दयनीय स्थिति किस प्रकार से बनती चली जाती है, निम्न वर्ग जो छोटा जो समाज था ना, जो छोटा वर्ग था, छोटे कास्ट के जो लोग थे, उनकी भूमिका किस प्रकार से रहती है समाज के अंदर में, किस तरीके से उसका इंपैक्ट पड़ता है उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में, ये आपको बताना है। यहाँ पे क्वेश्चन में नॉर्मली बनकर आता है निम्न वर्ग और महिलाओं के बारे में, तो दोनों को आपको डिफाइन कर देना है। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, चैप्टर इंपॉर्टेंट है, दोनों टॉपिक को आपको स्टडी करना है। दूसरा टॉपिक इसके अंदर में रहता है औपनिवेशिक भारत में धार्मिक और सामाजिक भेदभाव के बारे में, अब औपनिवेशिक काल के अंदर में धार्मिक आधार पर, सामाजिक आधार पर भारत के अंदर में भेदभाव किस तरह से किया जाता था, किस प्रकार से भेदभाव आपको देखने के लिए मिल जाता था, ये आपको बताना है। ठीक है, अगला चैप्टर, अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 31, जहां पे हम बात करते हैं जन विरोध सामाजिक संरचनाओं के बारे में। समाज के अंदर में किस तरह से जन विरोध किया जाने लगा। देखो, जो औपनिवेशिक सरकार थी, औपनिवेशिक जो नीतियां थी उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी की, ब्रिटिश सरकार की, कहीं ना कहीं लोगों के अंदर में जन विरोध का कारण बन रही थी। ठीक है, यहाँ पे जन विरोध का कारण, यहाँ पे जन्म जन्म हो गया, जन होगा, ठीक है, जन, तो जन विरोध का कारण बन रही थी। तो जन विरोध किस तरह से था, जन विरोध मतलब लोगों का विरोध किस तरह से कर रहे थे, उसको अलग अलग तरीके से किस तरह से लोग विरोध जता रहे थे, जो भी कुरीतियां थी भारत के समाज के अंदर में, किस तरह से समाज सुधार के बाद उसको इंप्रूव करने की कोशिश की जा रही थी, परिवर्तन करने की कोशिश की जा रही थी, इसको यहाँ पे आपको डिफाइन करना होता है। ठीक है, अगला चैप्टर को बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थर्टी टू, जहाँ पे हम बात करते हैं उपनिवेशवाद के अधीन में जो जनजातीय अध्ययन था वो किस तरह से किया जाता था। उपनिवेशी समाज के अंदर में जनजातियों का अध्ययन, जनजाति क्या होता है कि जो छोटे छोटे कास्ट हुआ करते थे, जो समाज वन में रहने वाले लोग हुआ करते थे, जनजातीय समुदाय होता था, उनका अध्ययन किस तरीके से हम स्टडी करते हैं। तो यहाँ पे टॉपिक ये बनकर आता है कि भारतीय जनजातीय समुदाय के ऊपर में अंग्रेजी जो अधिकारी थे उनका विचार क्या था, उनकी आइडियोलॉजी क्या थी अंग्रेजी अधिकारियों का भारतीय जनजातीय समुदाय को लेकर, ये आपको बताना है। यहाँ पे आपका MHI zero six के जितने भी चैप्टर है वो मैंने कवर करवाए। आपके बुक के अंदर में यूनिट में दे रखा है, हर यूनिट के अंदर में दो तीन चैप्टर है, टोटल आपको थर्टी टू चैप्टर पढ़ने होते हैं। मैंने यहाँ पे लेसन वाइज आपको टोटल थर्टी टू चैप्टर कवर करवाए हैं, जिसमें ऑलमोस्ट यहाँ पे आप बोल के चल सकते हो कि फिफ्टी प्लस मैंने टॉपिक यहाँ पे आपको कवर करवाए हैं, फिफ्टी से ज़्यादा टॉपिक यहाँ पे मैंने आपको करवा दिया। सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है, अगर आप हर एक टॉपिक पे दो चार मिनट देते हो, अच्छे तरीके से पढ़ते हो, तो आपको बहुत अच्छे नंबर रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलता है। साथ ही साथ जो टॉपिक मैंने मार्क करवाया कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर के अंदर में काफी सारे टॉपिक आ रखे हैं। और IGNOU का सबसे बेस्ट चीज क्या होता है ना कि एग्जाम के पैटर्न ज्यादा चेंज नहीं होता है, तो अगर आप पीछे के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर स्टडी कर लोगे ना तो आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलने वाला है। The e nub के ऊपर जाओ, वहां पे वीडियो बनी हुई है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की, सॉल्व वीडियो है, उसको जाकर देखो, बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। और आप ये सोचोगे यार मैं बार बार अपनी वीडियो को प्रमोट कर रहा हूँ ये चीजें, तो इसका मेन रीजन ये है ना कि पीछे के जो स्टूडेंट्स थे जिन्होंने पीछे पढ़ा, स्टडी किया है, उनके कमेंट्स को देखो, क्या उनका मतलब रिएक्शन रहा उन वीडियोस के ऊपर में, क्या इंप्रूवमेंट उनको देखने के लिए मिलता है, क्या परिवर्तन देखने के लिए मिलता है, तब उसके बाद जाकर आप देखो, बहुत आपके लिए हेल्पफुल रहेगा एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से। MA History का नोट्स चाहिए, डायरेक्टली गूगल ब्लॉगर पे जाना है, डिस्क्रिप्शन के अंदर में आपको गूगल ब्लॉगर का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप MA History के नोट्स को देख सकते हो, स्टडी कर सकते हो, आपके लिए बेनिफिट रहेगा। और साथ ही साथ सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा एक गोल है The e nub को आगे पहुंचाने का, आपके साथ में हमारे The e nub परिवार को बड़ा करने का। तो आप हमारे चैनल The e nub को जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और एक हर एक वीडियो का जो लिंक है अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, इस वीडियो का लिंक भी अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, जिससे वो भी एग्जाम के लिए अच्छे से तैयारी कर सके, उनको भी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में आइडिया मिल सके।
साथ ही साथ हमारे दूसरा जो चैनल है आपका नब इन्फो का, उसको भी सब्सक्राइब करना है। यहाँ पर आपके एग्जाम से रिलेटेड जितने भी अपडेट हैं, ठीक है, एग्जाम कब होगा, असाइनमेंट कब सबमिट करना है, कैसे असाइनमेंट बनने वाला है, क्या डेट शीट आएगा, हॉल टिकट कब आएगा, जो भी IGNOU से रिलेटेड अपडेट है वो आपको टाइम टू टाइम यहाँ पर मिलने वाला है। तो दोनों चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है, बिल्कुल भी भूलना नहीं है, और अपने दोस्तों तक भी इस चैनल के लिंक को पहुंचाना है। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो, कोई कंफ्यूजन हो, किसी चीज़ को लेकर क्वेश्चन है आपके मन में, तो आप यहाँ पे क्वेश्चन रेज कर सकते हो, जिसका आंसर मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। अगर आपको हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ना है तो भी आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हो, मैं यहाँ पे लिंक दे दूंगा, जिसके बाद आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ सकते हो। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.